Hello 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 and welcome back. नमस्कार सभी फ्यूचर डॉक्टर्स को, क्या हाल है, कैसे हो? उम्मीद करता हूं कि बिल्कुल झमाझम हो, बेहतरीन हो, मजे में हो। आइए करते हैं एक और धमाकेदार सेशन की शुरुआत। तो सबसे पहले आप सभी के रिस्पॉन्स जो होते हैं वो मेरे लिए बहुत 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 ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि मैं हमेशा कहता हूं कि मेरा एक ही उद्देश्य है आपको क्वालिटी एजुकेशन डिलीवर करना, और आपके रिस्पॉन्सेज मुझको बताते हैं कि उस काम में मैं कितना सफल हो पा रहा हूं। तो आप लोग प्लीज़ हर लेक्चर के बाद कमेंट्स लीव कीजिए कि आपको क्या रहा लेक्चर का, क्या फीडबैक रहा, आपको तेज़ लगा। जैसे कई बच्चों ने बताया कि सर थोड़ा स्लो करो, कई बच्चों ने बताया कि सर क्वेश्चंस ज़्यादा लो। तो इस सेशन में हम लोग नियरली 40 टू 45 क्वेश्चंस लेके आए हैं, क्योंकि मैंने हमेशा से कहा है कि आपका सेटिस्फैक्शन मेरे लिए सर्वोपरि है। तो आइए करते हैं शुरुआत इस सेशन की। Motion in straight line 4 नंबर हमको देने वाला है ये सेशन। इसमें हमारा एजेंडा क्या है? सबसे पहले तो हम लोग सभी कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज करने वाले हैं। दूसरी बात, 15 साल के मैंने क्वेश्चंस लिए हैं। और तीसरी बात, हम लोगों ने मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस इसमें इंक्लूड किए हैं, जिस पैटर्न के क्वेश्चंस मैंने ऑब्जर्व किए कि पूछे जा रहे हैं और पूछे जा सकते हैं। तो एक बार फिर मैं आपको याद दिला दूं कि इस सीरीज के जरिए हमारा टारगेट क्या है। हमारा एक बहुत ही छोटा सा, एक बहुत ही नॉमिनल सा टारगेट है, और वो इतना है। कितना है याद है ना? वो इतना है, 170 प्लस। इससे ज़्यादा कुछ भी चल जाएगा, इससे कम नहीं चल पाएगा। और मैंने आपको गारंटी दी है, मैंने आपको वादा किया है कि ये टारगेट अगर किसी को बड़ा लग रहा है तो एक महीना अपने जीवन का समर्पित कर दो इस सीरीज को। मेरी गारंटी है कि ये टारगेट अचीव होगा, मैं साइन करके दे सकता हूं इस पे। चलिए अब करते हैं शुरुआत। हमें बात करनी है motion in straight line की, यानी हम शुरुआत कर रहे हैं काइनेमेटिक्स की। एक बहुत ही प्यारा यूनिट होता है, एक बहुत ही प्यारा डिस्कशन होता है काइनेमेटिक्स का। तो सबसे पहले हम लोग बातें करते हैं काइनेमेटिक्स में काइनेमेटिक पैरामीटर्स की, काइनेमेटिक पैरामीटर्स की। ठीक है, थोड़ा तेज रफ्तार में मैं रिवाइज करवाऊंगा बेटा, है ना, क्योंकि बहुत सारी चीजें करनी है, <clears throat> बहुत सारे न्यूमेरिकल्स करने हैं। देखो, जैसे किसी भी भाषा को समझने के लिए हमको सबसे पहले उसके अल्फ़ाबेट समझने पड़ते हैं, वर्णमाला समझनी पड़ती है, उसी तरह से काइनेमेटिक्स को समझने के लिए हमें काइनेमेटिक के पैरामीटर्स, काइनेमेटिक्स के पैरामीटर्स समझने पड़ेंगे, जो कि क्या होते हैं, जो होते हैं distance, displacement, speed, velocity, acceleration, शॉर्ट में लिख रहा हूं, और टाइम। ये छह पैरामीटर्स के इर्द गिर्द घूमने वाला है पूरा काइनेमेटिक्स। ये छह, आप ऐसा बोल सकते हैं कि पूरी भाषा जो है काइनेमेटिक्स की इन अल्फाबेट से मिलके बनेगी, ठीक है। तो इसमें हम कंपेयर करना शुरू कर रहे हैं। सबसे पहला कंपैरिजन हमारा चलेगा <clears throat> डिस्टेंस वर्सेस डिस्प्लेसमेंट। हम सभी को मालूम है, एक हजार बार हम लोग पढ़ चुके हैं, फिर भी एक हजार एकवीं बार मैं आपको बता रहा हूं कि बेटा डिस्टेंस जो होता है वो होता है एक्चुअल पाथ, और डिस्प्लेसमेंट जो होता है वो होता है shortest path between two points. Shortest possible path लिख रहा हूं, सबसे छोटा पाथ, सबसे छोटा रास्ता जो कि संभव है किसी भी दो पॉइंट्स के बीच में, किसी भी दो पॉइंट्स के बीच में जो सबसे छोटा रास्ता संभव है वो कहलाता है डिस्प्लेसमेंट। क्या कहलाता है मेरे भाई? डिस्प्लेसमेंट कहलाता है। इसके अलावा जितने भी रास्ते हैं, घर से निकलते ही कुछ दूर चलते ही, अब वो कुछ दूर कितना दूर चलना है वो आप डिसाइड कर सकते हो, लेकिन एक रास्ता है जो घर से स्कूल का शॉर्टेस्ट पाथ है, जिस पे आप कभी फॉलो नहीं करते हो, आप घूमते फिरते जाते हो, होता है ऐसा बिल्कुल। तो हमको ये पता है, क्या पता है कि डिस्टेंस जो है वो हमेशा ज्यादा होगा या एटमोस्ट <clears throat> बराबर हो सकता है डिस्प्लेसमेंट के। ओके ओके, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, मजा आ गया ये बात सुन के। अब इसी बेसिस पे, इसी बेसिस पे हम लोग आगे चर्चा करने वाले हैं किसकी? वेलोसिटी और स्पीड की। या उससे पहले कर लेते हैं एक सवाल, उससे पहले कर लेते हैं सवाल, बिल्कुल इस ही कॉन्सेप्ट पे जो सवाल आया है, क्योंकि हमने डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट की बात की तो बस कॉन्सेप्ट और उस पर सवाल आ गया। पढ़ो जरा, neet 2019 का सवाल है, क्या कहता है ये? <clears throat> Person travelling in a straight line moves with a constant velocity v1 for certain distance x and with a constant velocity v2 for the next equal distance. बस एक बार पढ़ो, अभी पेन रख दो सब लोग, पेन रख दो, दिमाग चालू रखो। इक्वल डिस्टेंस बोले हैं, x distance v1 speed से, दूसरा x distance v2 speed से। सुनना जरा ध्यान से सभी लोग, सुनना थोड़ा सा ध्यान से। बात क्या चल रही है? बात चल रही है, बात चल रही है वेलोसिटी की। तो सर आपने वेलोसिटी बताने के पहले सवाल क्यों करवाया? क्योंकि आपको समझ में आए कि कितने बेसिक्स पे सवाल फॉर्म किए जाते हैं neet में। अब सुनिए जरा, हम बात कर रहे हैं एक और पैरामीटर की जो है वेलोसिटी और स्पीड, वेलोसिटी और स्पीड। अब अगर मैं वेलोसिटी की चर्चा करूं तो एवरेज वेलोसिटी क्या कहलाएगी? वेलोसिटी दो तरह की होती है, वेलोसिटी दो तरह की होती है, एवरेज और इंस्टेंटेनियस। हम बात कर रहे हैं वेलोसिटी की, तो उसको हमने डिफाइन कर दिया एज डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। अब फिर इसका कैटेगरी मैंने क्या बना दी, इसकी कैटेगरी मैंने बना दी कि यार दो तरह की वेलोसिटी हो सकती है, एक कहलाएगी क्या मेरे भाई, एक कहलाएगी क्या एवरेज वेलोसिटी, जो बन जाएगी टोटल डिस्प्लेसमेंट बटा टोटल टाइम। एक कहलाएगी इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, जो बन जाएगी rate of change of displacement किसी भी मोमेंट पे, यानी डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। यस यस यस। अब हम बात कर लें शॉर्ट में स्पीड की, तो स्पीड क्या होती है मास्टर? स्पीड होती है डिस्टेंस अपॉन टाइम, और सेम बातें मैं उसके लिए दोहराऊंगा, लेकिन अभी मैं वो पूरा लिख नहीं रहा हूं। अभी मैं उस एक और महत्वपूर्ण चीज बताना चाह रहा हूं कि अगर हम एवरेज स्पीड या एवरेज वेलोसिटी की बात करें STRAIGHT LINE में, तो दोनों सेम बातें हैं। For straight line motion, for straight line motion या तो STRAIGHT LINE uniform motion लिख दो, मतलब जब बॉडी एक ही डायरेक्शन में चल रही हो, बॉडी एक ही डायरेक्शन में सीधी सीधी चल रही हो, पलट के ना आ रही हो, घूम ना रही हो, तो आप बिंदास वेलोसिटी और स्पीड को अदला बदली कर सकते हो। ठीक है, for a straight line uniform motion velocity की हर टर्म और स्पीड की हर टर्म बराबर होती है। इस बात का क्या मतलब है? एवरेज वेलोसिटी एवरेज स्पीड के बराबर, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी इंस्टेंटेनियस स्पीड के बराबर, डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट के बराबर। ठीक है, याद रखना इतनी बात। हाँ, अब हम चर्चा कर रहे हैं दो केसेस की। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं दो केसेस। पहला केस, पहला केस कि कोई भी बॉडी, कोई भी बॉडी बराबर बराबर डिस्टेंस ट्रैवल कर ले, कोई भी बॉडी बराबर बराबर डिस्टेंस ट्रैवल कर ले अलग अलग स्पीड से। Case one, equal distance different speed. ठीक है, तो हमने लिख दिया ये एक्स डिस्टेंस, ये एक्स डिस्टेंस, ये स्पीड v1, ये स्पीड v2, ये टाइम t1, ये टाइम t2। तो क्या बन जाएगी एवरेज वेलोसिटी या एवरेज स्पीड? एक ही बात है, थोड़ा तेज रफ्तार में बता दो। वो बन जाएगी टोटल Distance upon total time. अब मैं डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट को अदला बदली करके बोल सकता हूं, कोई भी इस बात को पकड़ेगा नहीं कि मास्टर ने तो अभी डिस्टेंस बोला, अभी डिस्प्लेसमेंट बोला, क्योंकि हम किस तरह के मोशन की बात कर रहे हैं, स्ट्रेट लाइन यूनिफॉर्म मोशन की। ठीक है मेरे भाई, ठीक है सभी लोग। टी वन टी टू को क्या रख दें, टाइम को हम रखेंगे डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड। तो हम लोग एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या उठा के रख देंगे, two times of x divided by T one को रख दिया x by V one plus x by V two. तो एक्सप्रेशन क्या बन गया, एक्सप्रेशन बन गया two V one V two upon V one plus V two, two V one V two upon V one plus V two, two V one V two upon V one plus V two. इतनी बात ठीक है, इतनी बात में कोई तकलीफ, कोई समस्या, कोई शक? तो ये पहला केस मैंने आपको बताया। पहले केस के बेसिस पे ये सवाल हो सकता है क्या मास्टर? ये क्या कह रहा है सवाल? बेटा सवाल वही कह रहा है कि एक बॉडी है जो बराबर बराबर डिस्टेंस ट्रैवल करता है। कितना कितना डिस्टेंस ट्रैवल करता है? एक्स एक्स डिस्टेंस ट्रैवल करता है। कितनी कितनी स्पीड से? एक बार वी वन स्पीड से, एक बार वी टू स्पीड से। एवरेज का फॉर्मूला आपने बता दिया कितना? एवरेज का फॉर्मूला बता दिया two V one V two divided by V one plus V two. इसको अरेंज कर लो, इसको अरेंज कर लो, कौन सा एक्सप्रेशन मैच होता हुआ दिख रहा है, इसको थोड़ा सा अरेंज कर लो, हमको ये एक्सप्रेशन मैच होता हुआ दिख रहा है। रेसिप्रोकल कर लो, मतलब इसको ऐसे लिख दो, two divided by V average equal to V one plus V two whole divided by V one V two. को आप एलसीएम तोड़ लो, आपको आंसर मिल जाएगा बी। ठीक है, अब केस नंबर टू भी बता ही देता हूं इसका, केस नंबर टू भी बता देता हूं। केस टू में हम लोग क्या बातें करेंगे? केस नंबर टू में हम बातें करेंगे कि बॉडी बराबर टाइम तक चल रही है अलग अलग स्पीड से, बॉडी ट्रैवल कर रही है बराबर टाइम तक अलग अलग स्पीड से। ठीक है, ये बॉडी एक पॉइंट से चलना शुरू करती है, वी वन स्पीड से चली कुछ दूर और फिर वी टू स्पीड से चली कुछ और दूरी। ठीक है, तो बॉडी पहले चली वी वन स्पीड से चली, कितनी देर तक चली? टी टाइम तक चली। अब स्पीड बढ़ा ली उसने तो ज़्यादा डिस्टेंस कवर कर लेगी सेम टी टाइम में, तो ये वी टू कर लिया। समझ में आ रही क्या बात? गाड़ी चलाना शुरू करी, पहले आधे घंटे बीस की स्पीड पे चले, बाद के आधे घंटे चालीस की स्पीड पे चले, तो ज़्यादा डिस्टेंस किसमें ट्रैवल होगी? ज़्यादा स्पीड में। तो आपने लिख दिया कि हमको केस क्या लिख दिया मैंने, इक्वल।
time, different different speeds, ठीक है, ठीक ठीक ठीक। एवरेज का फॉर्मूला क्या होता है बोल के बता दो। एवरेज का फॉर्मूला हो जाता है टोटल डिस्टेंस या टोटल डिस्प्लेसमेंट को x1 लिख दो, को x2 लिख दो, x1 plus x2 divided by two times of t। x1 को क्या लिख दोगे? Distance equals to speed into time, distance equals to speed into time. उठा के यहाँ पे रख दो, उठा के यहाँ पे रख दो, उठा के यहाँ पे रख दो। कितना बन गया ये, कितना बन गया मेरे भाई? ये बन गया one plus V two by two, ये बन गया V one plus two by two. V average का एक्सप्रेशन आ गया वन प्लस वी टू बटा दो। सिंपल था। चलो थोड़ा तेज़ रफ्तार में बातें बढ़ा दूं। क्या होता है कि मैं ज़्यादा तेज़ होता हूं तो बच्चे फिर बोलने लगते हैं कि सर थोड़ा धीमे पढ़ाइए, थोड़ा धीमे पढ़ाइए। कोई बात नहीं, आप लोग कमेंट में बता दिया करो कभी स्पीड ज़्यादा कम लगे तो, है ना। जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि भैया मेरा एक ही उद्देश्य है कि तुम्हारा मैक्सिमम बेनिफिट, ठीक है। प्रीति आ गई, Preeti, Preeti reach the metro station. Preeti चली गई मेट्रो स्टेशन, पीछे भागता हुआ आया Kabir and found that the escalator was not working. Kabir Singh पागल है, हाथ में बॉटल लेके आ गया, ग्लास लेके आ गया, फेंक के मार दे, बेचारी डर गई, भागने लगी और भागते भागते एस्केलेटर पे गई। उसने देखा एस्केलेटर तो चल ही नहीं रही। तो पहले केस में उसने खुद चलना स्टार्ट किया। पहले केस में एस्केलेटर थमी हुई है और प्रीति दीदी भाग रही हैं जान बचा के तन की प्राणी से, ठीक है। ये भागी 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 भागी, ठीक है, भाग गई। तो पहले केस में एस्केलेटर रुकी हुई, लिख देता हूं मैं, पहले केस में एस्केलेटर की स्पीड ज़ीरो, प्रीति की स्पीड वीपी, और ये डिस्टेंस कुछ एक्स मान लेते हैं, एच मान लेते हैं, जो भी ये डिस्टेंस है। तो इसको कितना टाइम लगा? पहले केस में टाइम लगा टी वन, तो आप लिख दोगे टाइम, दीदी खुद भाग रही हैं तो आप टाइम को क्या लिख दोगे, डिस्टेंस एच ले लेते हैं अपॉन स्पीड वीपी, ठीक है, दीदी की स्पीड वीपी। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, मज़ा आ गया। अब देखो इसके बाद क्या हुआ कि एक दिन तो बच के चली गई, अगले दिन फिर वही किस्सा, फिर उठी, फिर वो पागल चिल्ला के भागा पीछे, प्रीति भागी फिर से ही है। अब भागी तो on the other day she remains stationary, भागते भागते थक गई थी, एस्केलेटर पर खड़ी हो गई, एस्केलेटर खुद चलने लगा, एस्केलेटर खुद चलने लगा। मैं ठहरा रहा, ज़मीं चलने लगी, कंडीशन हो गई कि मैडम ठहरी रही, ठहरी रही और एस्केलेटर खुद चल रहा है, एस्केलेटर है।
जैसे खुद चल रहा है और ये अपने आप ऊपर तक पहुंच गई। तो यहाँ पे हमने लिख दिया कि प्रीति की स्पीड ज़ीरो, एस्केलेटर की स्पीड वी, तो इस केस में जो टाइम लग रहा है वो लगता है टी टू, इसको हम लिख देंगे एच डिवाइडेड बाय वी, ठीक है, एच डिवाइडेड बाय वी। ये आ गया आपके सामने दूसरा एक्सप्रेशन, बहुत बढ़िया, दिस इज केस टू। अब तीसरे केस में क्या हुआ ना, तीसरे केस में क्या मैटर हो रहा है कि यहाँ पे कितना टाइम लगा इनको, इनको टाइम लगा T two. The time taken by her to walk up on the moving escalator. अब तीसरे केस में वो भागते हुए जाएं और एस्केलेटर भी चल रहा है और वो खुद भी चल रही हैं, तो ज़्यादा समय लगेगा या कम समय लगेगा? सर जल्दी पहुंचेंगी क्योंकि एस्केलेटर भी चल रहा है और वो खुद भी चल रही है। ये तो वही कंडीशन हो गई कि एयरपोर्ट पे कन्वेयर बेल्ट भी चल रहा है और तुम भी चल रहे हो, या तो एक बस, बस में जो बस भी चल रही है आगे और तुम भी आगे आगे चल रहे हो, तो ज़्यादा डिस्टेंस कवर कर लोगे ना, कम समय लगेगा। तो केस थ्री में क्या हो जाएगा, केस थ्री मैं बना नहीं रहा हूँ क्योंकि केस थ्री इन दोनों का सम है, ये दोनों चीज़ें एक साथ हो रही हैं, मतलब दीदी भी चल रही हैं और एस्केलेटर भी चल रहा है, तो नेट स्पीड कितनी हो जाएगी उसमें, एस्केलेटर प्लस प्रीति दोनों की स्पीड एडअप हो जाएगी। और आप क्या लिख देंगे, टाइम कितना लगेगा, time equals to distance, distance तो उतनी ही है, divided by net speed, net speed को लिख दिया वी प्लस वी पी, ठीक है। अब यहां से हम वीपी और वीई के एक्सप्रेशन उठा के रख देते हैं। वीपी को हम लिख सकते हैं H by T one, short में लिख देता हूं, वीपी को हम लिख सकते हैं एच बाई टी वन और वीई को हम लोग लिख सकते हैं एच बाई टी टू, ठीक है, H by T one H by T two उठा के रख दो यहाँ पे, यहाँ पे उठा के रख दो H by T one H by T two, ठीक है, एच कैंसिल आउट हो गए। क्या एक्सप्रेशन आ रहा है, T one T two upon T one plus T two, arrange कर लो ना उसको, क्या आंसर आ गया, T one T two upon T one plus T two. तो ये थी पूरी एनालिसिस एक सवाल की, जो कि NEET का काफी अच्छा सवाल माना जाता है, 2017 में पूछा था। इंटरेस्टिंग सवाल है, मुझको भी बढ़िया लगता है ये सवाल, और इस तरह के लॉजिक पे कई बार सवाल फ्रेम होते रहते हैं, है ना। तो लिख लो जरा जल्दी, हट रहा हूँ थोड़ा सा साइड में, नोट कर लीजिए। हो गया बेटा इतना? चलिए अगला सवाल आपके सामने आ रहा है ये। अब ये प्योरली एप्लीकेशन है इंस्टेंटेनियस स्पीड का, जो कि अभी हमने देखा था D V D X by D T. क्या कहता है सवाल, पढ़ते हैं पहले। सवाल कहता है कि If the velocity of a particle is given by a function, velocity एक फंक्शन से दे के रखी है आपने, दर्शा दी है, where a and b are constant, then the distance travelled by it between 1 second and 2 second. समय के साथ बॉडी की वेलोसिटी बदल रही है, तो एक सेकेंड से दो सेकेंड के बीच में कितना डिस्टेंस वो ट्रैवल करेगा। क्या लॉजिक लगाया जा सकता है, क्या फंडा लगाया जा सकता है, आइए जरा समझें। देखो लॉजिक बहुत ही क्लियर है इसमें। अगर मैं इसमें लॉजिक की बात करूं तो वो बहुत ही क्लियर है कि सर आप करना क्या चाह रहे हो, हम एक सेकंड से दो सेकंड के बीच का डिस्टेंस ट्रैवल्ड निकालना चाह रहे हैं, ठीक है। अब क्योंकि ये straight line motion है, बॉडी पलटी वल्टी नहीं मारेगी, तो डिस्टेंस बोलो डिस्प्लेसमेंट बोलो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। अब देखिए वेलोसिटी को आप क्या लिख सकते हैं सर, वेलोसिटी को हम लिख सकते हैं d x by d t. अच्छा, और ये क्या दे के रखा है आपको सर, ये दे के रखा है a t plus b t square. अच्छा, तो क्या आप डी एक्स को a t plus b t square into d t ऐसा लिख सकते हैं? हाँ सर बिल्कुल लिख सकते हैं। इससे फायदा क्या हुआ सर? बेटा अब आप इसको करोगे इंटीग्रेट, और जैसे ही आप इसको इंटीग्रेट करोगे आप सब्सटीट्यूट करोगे लिमिट्स, आप सब्सटीट्यूट करोगे लिमिट्स, ठीक है। आपको एक सेकंड से दो सेकंड का डिस्टेंस निकालना है, तो टाइम में मैंने लिमिट उठा के रखी एक से लेके दो। अब जिस समय पे, ध्यान से सुनना, जिस समय पे t equal to one second था, उस, उस पॉइंट के डिस्टेंस को मैं एक्स वन कह दूं, t equal to to के डिस्टेंस को एक्स टू कह दूं, या जिस पॉइंट पे t equal to one है उसको मैं रेफरेंस ले लूं, उसको जीरो कह दूं, तो t equal to to का डिस्टेंस मैं डायरेक्टली x लिख दूंगा। तो यहाँ पे मैं सिंपली लिमिट रख रहा हूँ जीरो से लेके, तो ये मुझको दे देगा x equals to a t square by two plus b t cube by three, और लिमिट क्या बन जाएगी इसकी, वन से लेके टू, वन से लेके टू। सब्सटीट्यूट करो, आंसर निकालो, x का आंसर आ जाएगा a बाई टू, चार में से एक गए तीन, यहाँ पे आठ में से एक गए सात, plus seven by three B. तो ये आ चुका है आपके सामने सही जवाब, ठीक है। Three a by two plus seven by ये आ गया है आप, ठीक है। चलिए नोट कर लीजिए तेज रफ्तार में सभी लोग।
neet 2016 का सवाल था। अब देखो ना कितना बेसिक सा सवाल है, आपको वेलोसिटी का फंक्शन दे दिया और एक गिवन डिस्टेंस का, एक गिवन ड्यूरेशन का आपको डिस्टेंस। बच्चे इसमें भी कंफ्यूज होते हैं कि सर यहाँ पे तो वेलोसिटी है और पूछा तो डिस्टेंस है। मैंने आपको क्या कहा, इसको इंटरप्रेट करो ना। देखो t इक्वल टू वन रखो, t इक्वल टू जीरो रखो, t इक्वल टू टू रखो, t इक्वल टू थ्री रखो, टाइम कभी नेगेटिव हो नहीं सकता, टाइम कभी नेगेटिव हो नहीं सकता। तो ये फंक्शन वेलोसिटी हमेशा एक ही डायरेक्शन में चलती रहेगी, मतलब बॉडी स्ट्रेट लाइन मोशन ही है। अगर ये फंक्शन में बीच में माइनस दे दिया होता तो मैटर हो जाते, तो अलग आंसर आ सकता, तो बॉडी पल, पलट सकती थी, पलटी वाला केस बन सकता, बताऊंगा वो भी, ठीक है। बस ये बात दिमाग में रखना कि पलटी वाला केस हो सकता है अगर बीच में माइनस आ जाए तो। चलिए थोड़ी और डिस्कशन करें, अगला सवाल समझते हैं क्या कहता है। neet 2016 का एक और बेसिक सवाल हम लोग करेंगे। दो कार हैं P और Q, दो कार्स हैं P और Q, वो स्टार्ट करती हैं एक पॉइंट से एक साथ at the time in a straight line and their positions are given by, उनकी पोजीशंस रिप्रेजेंट की जा रही हैं ये दो फंक्शंस से, ठीक है। पोजीशन का फंक्शन दे के रखा है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, बहुत बढ़िया। At what time do the cars have the same velocity, cars होगा ये, ठीक। कार्स की वेलोसिटी सेम कब होगी? तो ये तो बहुत ही बेसिक सा सवाल है यार। वेलोसिटी होती क्या है मास्टर? वेलोसिटी होती है, वेलोसिटी होती है dx by dt। बेटा आप सभी लोग अपने स्कोर्स मार्क करते चल रहे हैं, मुझसे पहले आपको सवाल सॉल्व करना है, और अगर आप ऐसा कर लेते हो, सही जवाब निकाल लेते हो, तो आपको खुद को प्लस फोर देना है, और अगर नहीं कर पाते हैं तो आपको खुद को माइनस वन देना है। और कमेंट सेक्शन में प्लीज़, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, कमेंट सेक्शन में आपको अपने स्कोर्स बताने, पूरे सेशन में आपने कितना स्कोर किया है ईमानदारी से, ठीक है, भगवान आपको देख रहा है, आपको ईमानदारी से अपने स्कोर बताने कमेंट सेक्शन। चलिए आपने इसको लिख दिया dx by dt, ये कितना बन गया, ये बन गया a प्लस टू बी टी, बहुत बढ़िया। इस ही प्रकार से आप निकालेंगे velocity of the point Q, ये बन जाएगा d x by d t, x में डेफिनेटली q का फंक्शन लेंगे, तो ये कितना बनेगा मेरे भाई, ये बन जाएगा f माइनस टू टी। अब आपसे कहा है कि वीपी और वीक्यू आपस में बराबर हैं, तो यदि वीपी और वीक्यू बराबर हैं, यदि वीपी और वीक्यू आपस में बराबर हैं, तो क्या एक्सप्रेशन बनता है? तो ये एक्सप्रेशन बनता है। अब यहां से क्या करें, यहां से टाइम को एक साथ ले जाएं।
अदला बदली, two B T plus two T equals to F minus A, तो टी कितना आ जाएगा, F minus A divided by two B plus one. ऐसा कोई ऑप्शन है क्या? ऐसा कोई ऑप्शन है क्या? देखिए जरा ध्यान से। <coughs> Time F minus A upon two B plus one, ये डी ऑप्शन है ना, ये डी ऑप्शन है। बहुत बढ़िया, क्लियर इतनी बात सभी को, इतना पॉइंट बिल्कुल क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, बातें बढ़ा देते हैं आगे। अगला सवाल आपके सामने आ रहा है, ये ए आई पी एम टी 2015 का सवाल है और ये सवाल बहुत रेलिवेंट है क्योंकि इस सवाल पे, इस लॉजिक पे ना सिर्फ, ना सिर्फ NEET में बल्कि जे डबल ई मेंस में और एम्स में भी सवाल पूछे जा चुके हैं। क्यों बताऊंगा अभी, तो पढ़ो एक बार। यहां पे बोल रहा है particle of unit mass undergoes one dimensional motion such that its velocity varies according to the function. Velocity का फंक्शन आपको देके रखा हुआ है। Beta and n are constants and x is the position of the particle. बड़ी अच्छी बात। The acceleration of the particle as a function x is given by. Acceleration चाहिए, वेलोसिटी देके रखी है, तो बहुत ही सिंपल सा थॉट दिमाग में क्या आता है कि सर वेलोसिटी देके रखी हुई है, एक्सेलरेशन क्या होता है? एक्सेलरेशन होता है डीवी बाई डी टी। इसमें कौन सी इतनी बड़ी बात है, लेकिन इसको राजा टी के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कैसे करोगे? एक्स है वहां पे, अरे उधर तो एक्स है, टाइम के रिस्पेक्ट में कैसे कर देंगे डिफरेंशिएट? क्या कीजिएगा, क्या कीजिएगा, दिमाग लगाइएगा। क्या दिमाग लगाइएगा? आपको एक्स के रिस्पेक्ट में वेलोसिटी दी है और आपको एक्सेलरेशन चाहिए, तो आपको पता होना चाहिए कि एक्सेलरेशन को हम लोग यदि इस एक्सप्रेशन में dx मल्टीप्लाई और dx डिवाइड कर दें तो क्या इस पे कोई फर्क पड़ रहा है? कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। लेकिन हमारे जीवन में कोई फर्क पड़ रहा है? बहुत बड़ा फर्क पड़ रहा है। क्या फर्क पड़ रहा है? वो ये फर्क पड़ रहा है, वो ये फर्क पड़ रहा है। इसको रीअरेंज करके ऐसे लिखो, इसको रीअरेंज करके ऐसे लिखो, इसको रीअरेंज करके ऐसे लिखो, dx by D T into dv by dx, ठीक है, ऐसे लिखो। अब ये बताओ dx by dt क्या होता है? अब ये बताओ कि dx by dt क्या होता है? मास्टर dx by dt तो वेलोसिटी होती है, तो एक्सिलरेशन का एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला अगले पेज पे लिख देता हूं, ये लॉजिक में इंपॉर्टेंट लॉजिक है, ठीक है, इंपॉर्टेंट लॉजिक है। एक्सिलरेशन का एक्सेलरेशन का एक फॉर्मूला आपने लिख दिया v dv by dx। और कैसे निकाला मैं फिर से बता रहा हूं। वेलोसिटी को आप लोगों ने लिखा क्या, डी एक्स, सॉरी <coughs> हाँ चलिए वेलोसिटी को लिख दिया d x by d t. Acceleration को आपने क्या लिखा, एक्सेलरेशन को आपने लिखा dv by D T. अब आपने इसमें मल्टीप्लाई कर दिया dx और आपने इसमें डिवाइड कर दिया dx, तो ये टर्म क्या बन गई, ये जो पूरी टर्म है ये क्या बन गई, ये बन गई वेलोसिटी। और आपने इसको रीअरेंज कर दिया as dx by d t into dv by dx. तो ये dx by dt क्या बन गया, ये dx by dt क्या बन गया, ये बन गई वेलोसिटी। तो एक्सेलरेशन आ गया v dv by dx, acceleration आ गया v dv by dx। ठीक है, एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये एक्सेलरेशन का, सभी लोग इसको ठीक तरह से लिख लें, महत्वपूर्ण बात है ये। और अब आ जाएं सवाल पे। सवाल आपके सामने था ये, ये सवाल था। अब डायरेक्टली मैं इसका एक्सप्रेशन लिख रहा हूं क्योंकि पिछले पेज पे मैं डिराइव कर चुका हूं। सवाल यहीं पे सॉल्व करने की कोशिश करूंगा इसी पेज पे। हमने लिखा, क्या लिखा हमने, कि वेलोसिटी का एक्सप्रेशन देके रखा हुआ है beta x to the power minus two n. बड़ी अच्छी बात है। हमको निकालना है एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन होता है v dv by dx। तो क्यों ना मैं dv by dx separately निकाल लूं, क्यों ना मैं dv by dx मतलब v का डिफरेंशिएशन x के रिस्पेक्ट में एक तरफ निकाल दूं और यहां पे उसकी वैल्यू उठा के रख दूं, है ना। तो आइए जरा करके देखते हैं। वेलोसिटी लिख दी beta x to the power minus two n और इसको x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करो। क्या होगा इसका डिफरेंशिएशन, x की पावर n का डिफरेंशिएशन क्या होता है, n into x to the power n minus one. तो यहां क्या बन जाएगा, यहां बन जाएगा beta into minus two n into x to the power minus two n minus one, minus two n minus one. ये बन गया आपके सामने एक्सप्रेशन। ठीक है, अब वैल्यू उठा के यहां पे रख दो, वैल्यू उठा के यहां पे रख दो, beta x to the power minus two n into ये पूरी क्वांटिटी मल्टीप्लाई करो, बीटा स्क्वायर बना, ठीक है, और यहाँ पे माइनस टू एन और x की पावर, देखो x की पावर कितनी है, एक तरफ माइनस टू एन है और एक तरफ minus two n minus one है, है ना। तो ये कितना बन जाएगा, ये minus four n minus one बन जाएगा। तो डायरेक्टली मैं जस्ट अ सेकेंड, यहाँ पे है माइनस टू एन, बिल्कुल है, हाँ सही है। तो मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ, मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ कि x की पावर कितनी बन गई, x की पावर बन गई minus four n minus one और ये माइनस टू एन यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन में आ गया। तो देख लो ज़रा एक्सप्रेशन कैसा क्या दिख रहा है, कैसा दिख रहा है expression, minus two n beta square x to the power minus four n minus one minus two n beta square x to the power minus four n minus one. सबको चमका? ओ प्यारे लाल प्यारों, चमका के नहीं सबको बात दिमाग में जाती है, जल्दी। हम्म हम्म लॉजिक इंपॉर्टेंट था, <clears throat> डिटेल में बताया पूरा। <clears throat> हर सवाल अपने आप में एक कॉन्सेप्ट है जिसको हम विस्तार में डिस्कस कर रहे हैं। <clears throat> चलिए बातें बढ़ाते हैं आगे। The motion of a particle along a straight line is described by the equation. क्या इक्वेशन देके रखी है? ये इक्वेशन देके रखी हुई है, where x is in meter and t is in second. The retardation of the particle when its velocity becomes zero. आपने निकालना है रिटार्डेशन किस समय पे, जब वेलोसिटी जीरो बनती है। ठीक है, पता करते हैं। सर सबसे पहले रिटार्डेशन होता क्या है बेटा? वो नेगेटिव एक्सेलरेशन होता है। मतलब हम तो डायरेक्टली एक्सेलरेशन निकालें, नेगेटिव वो खुद आ जाएगा क्योंकि रिटार्डेशन बता रहे हैं ना। अब देखो उस समय पे जो मैं बात कर रहा था ना, बॉडी पलटी मारती है अगर बीच में फंक्शन में एक नेगेटिव हुआ तो। देखो फंक्शन देखो, आओ थोड़ा सा इसको जो है टटोलते हैं, थोड़ा इंजॉय करते हैं इस फंक्शन को। देखो ज़रा ध्यान से, है ना, मज़ा आएगा, थोड़ा कुछ सीखने को मिलेगा तुमको, है ना। इसको मैं अगले पेज पे सिखाता हूँ। केस है पलटी का, किसका केस है? पलटी मारने का केस, पी ए एल टी। मज़ा आ जाएगा तुमको लिटरली, हर अच्छा स्टूडेंट इस बात को अप्रिशिएट करेगा। एक फंक्शन मैं लिख रहा हूँ x इक्वल टू रैंडम दे रहा हूँ मैं, चलो two t minus t cube.
ठीक है, two t minus t cube, या तो two t square minus t cube, चलो तो टू टी माइनस स्क्वायर कर लेते हैं। अब इसको मैं कंपेयर करवा रहा हूं एक दूसरे फंक्शन से जो मैंने आपके सामने लिख दिया, x equals to two t plus t square. अंतर क्या है, एक में प्लस है एक में माइनस है। अब इससे कितना बड़ा फिजिकल सिग्निफिकेंस, कितना बड़ा फिजिकल डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा वो समझना ज़रा। आपने लिखा कि बॉडी t इक्वल टू ज़ीरो पे कहाँ है, तो t इक्वल टू ज़ीरो पे x कितना आएगा, x कितना आएगा, ज़ीरो रखो ज़ीरो आएगा, टाइम वन रखो वन, ये कितना आएगा, वन आएगा, two minus one one, time two रख दो तो x कितना आ जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा। मतलब बॉडी ज़ीरो से वन पे गई फिर वापस ज़ीरो पे आ गई, ठीक है। बॉडी ये x है, x है ये, ये x इक्वल टू ज़ीरो है, ये x इक्वल टू वन है, तो बॉडी ज़ीरो से वन पे गई एक सेकेंड में, है ना, और फिर वापस पलट के पीछे आ गई। अब यहाँ पे आप रख दो t इक्वल टू टू, अब यहाँ पे आप रख दो t equal to three, sorry t equal to three रख दो, टाइम थ्री सेकेंड्स रख दो, टाइम थ्री सेकेंड रख दो, थ्री टू ज़ा सिक्स और थ्री थ्री ज़ा नाइन, मतलब माइनस थ्री, माइनस थ्री पे उल्टी डायरेक्शन में पीछे चले गया रेफरेंस लाइन के। मतलब अगर कोई यहाँ पे खड़ा हुआ था, कोई व्यक्ति यहाँ पे खड़ा हुआ था, भाग के आगे गया, पलट के पीछे आया और उसके बाद अब वो पीछे जा रहा है, उसके बाद अब वो आगे नहीं जा रहा है, उसके बाद अब वो पीछे जा रहा है। कहाँ जा रहा है? पीछे जा रहा है, ये पीछे। जबकि इस सिचुएशन में देखें तो चलो टाइम और एक्स रखते जा रहा हूँ मैं, यहाँ पे टाइम, यहाँ पे डिस्प्ले बात करते हैं, डिस्टेंस की बात करते हैं। इक्वल टू ज़ीरो पे ज़ीरो कोई दिक्कत नहीं, इक्वल टू वन पे कितना आएगा ये two plus one three, equal to two पे four plus four eight, equal to three पे six plus nine fifteen, equal to four पे एट प्लस फिफ्टीन कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर। मतलब इन शॉर्ट बढ़ता ही जाएगा, कभी पलटेगा नहीं। जो आदमी खड़ा हुआ था एक स्ट्रेट लाइन पे वो सीधा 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 चलता जाएगा। तो ये जो हमने इतना महत्वपूर्ण डिस्कशन किया, इसका आउटकम क्या है, इसका कंक्लूजन क्या है? इसका कंक्लूजन ये है कि इस सिचुएशन में डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट बराबर नहीं है। इस सिचुएशन में एवरेज स्पीड और एवरेज वेलोसिटी बराबर नहीं है। इस तरह के किसी भी केस में डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट बराबर होते हैं, एवरेज वेलोसिटी एवरेज स्पीड बराबर होती हैं। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया, बहुत शानदार बात है। अब पढ़ो जरा इस सवाल को, क्या कहता है ये। ये सवाल कहता है कि motion of a particle along a straight line, ये देके रखा हुआ है आपको डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन है ना, मोशन की इक्वेशन आपको देके रखी हुई है। बहुत ही बढ़िया। अब आपसे क्या कहा जा रहा है, आपसे कहा जा रहा है कि the retardation of particle when its velocity becomes zero. Retardation निकालना है जब वेलोसिटी जीरो होती है। सबसे पहले वेलोसिटी कितनी होगी, वेलोसिटी इसकी हो जाएगी 12 माइनस थ्री टी स्क्वायर। और ये वेलोसिटी जीरो कब होगी, ये वेलोसिटी जीरो कब होगी, ये वेलोसिटी जीरो होगी t इक्वल्स टू 2 पे, t इक्वल्स टू 2 सेकेंड पे, 2 सेकेंड पे वेलोसिटी जीरो। अब आपको 2 सेकेंड पे निकालना है रिटार्डेशन, यानी मुझे इसको एक बार और डिफरेंशिएट करना पड़ेगा, d v by D T करना पड़ेगा, और वो कितना दे देगा मुझको, वो मुझको कितना दे देगा, वो मुझको दे देगा माइनस का सिक्स टी। नेगेटिव है, इसका मतलब ही ये है कि रिटार्डेशन है। तो मैं एक्सिलरेशन लिख दूंगा, माइनस का टी की वैल्यू 2 रखो, माइनस का 12 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और डायरेक्टली रिटार्डेशन पूछा है तो माइनस लगाने का कोई सेंस नहीं है, इसलिए हम लोग आंसर मार्क कर रहे हैं 12। ठीक है, आसान बात थी। इसके जरिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी हमने समझा, एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट भी हमने समझा। चलिए अब बातें बढ़ाते हैं आगे। ठीक है, अभी तक हमने बात की है किसकी, अभी तक हमने बात की है डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट, स्पीड, वेलोसिटी। अब अगला डिस्कशन हम डेफिनेटली क्या करेंगे, अगला डिस्कशन हम लोग करेंगे एक्सिलरेशन पे। किस पे? एक्सिलरेशन पे। एक्सिलरेशन क्या होता है, सरल भाषा में कहूं तो ये रेट ऑफ चेंज है किसका, स्पीड का, किसका, स्पीड का नहीं, फिर वेलोसिटी का। रेट ऑफ चेंज है ये वेलोसिटी का, किस रेट पे वेलोसिटी चेंज हो रही है, मतलब या तो उसकी स्पीड चेंज हो जाए या उसकी डायरेक्शन चेंज हो जाए। ठीक है, तो एक्सिलरेशन को हम लोग लिखते हैं, एक्सिलरेशन को हम लोग लिखते हैं velocity final minus velocity divided by time. ये है वेक्टर फॉर्म ऑफ एक्सिलरेशन। अब यहां पे मैं आपको छोटा सा रिकैप करवाना चाहूंगा वेक्टर्स का। यहां पे मैं आपको एक छोटा सा रिकैप जरूर करवाना चाहूंगा वेक्टर्स का। ठीक है, वेक्टर्स के बारे में हमने बात की है अभी तक वेक्टर एडिशन की, मतलब हमें पता है वेक्टर एडिशन वगैरह क्या होता है। जैसे मान लीजिए दो वेक्टर्स हैं, ये ए है और ये बी है और इनके बीच का एंगल थीटा है, तो आप लोग जो नेट, नेट रिजल्टेंट होता है के बारे में क्या लिखते हैं, आप लिखते हैं root over A square Root over A square plus B square plus two B cos of theta. अब ये रिजल्टेंट बेसिकली है क्या? ये रिजल्टेंट बेसिकली है क्या? ये रिजल्टेंट है ए प्लस बी का मैग्नीट्यूड। ध्यान से सुनना बात, A vector plus B vector का मैग्नीट्यूड है ये, ए और बी का रिजल्टेंट है ये। लेकिन अगर मैं निकालना चाहूं ए माइनस बी का रिजल्टेंट तो क्या हो जाएगा? तो एक्सप्रेशन में बीच में एक नेगेटिव आ जाएगा। मतलब हम एक्सप्रेशन लिखेंगे A square plus B square minus two A B cos of theta. ठीक है, अब देखो आपके सामने एक महत्वपूर्ण चीज आ रही है। एक्सेलरेशन को आपने लिखा V F minus V I. तो बेसिकली ये V F minus V I को यदि आप कंपेयर करो इससे ए माइनस बी से, तो हमने किया क्या है? हमने किया क्या है? हमने और कुछ भी नहीं किया, हमने सिर्फ इसको कुछ इस तरह से रीड किया। हमने V F minus V I यानी हमने A vector minus B vector को ए माइनस बी ना कह के, ध्यान से सुनना, हमने ए माइनस बी को ए माइनस बी ना कह के कह दिया ए प्लस माइनस बी। अब सर ये तो बड़ी ही टुच्ची सी बात लग रही है <laughs> ए माइनस बी ना लिख के ए प्लस माइनस बी लिख दो, तो ये तो कौन सी बड़ी अनोखी बात है। लेकिन बेटा इससे बहुत बड़ा डिफरेंस क्रिएट हो जाता है जीवन में, एक बहुत महत्वपूर्ण डिफरेंस यहाँ पे से क्रिएट हो जाता है। और वो डिफरेंस क्या है वो मैं भी आपको बताता हूँ, आपको आनंद आ जाएगा, आपको मज़ा आ जाएगा। ठीक है, उछल जाओगे सीट्स पे से, बोलोगे वाह यार मास्टर ने मजे ला दिए। अब देखो सवाल पढ़ो जरा। A body is moving, a body is moving with a velocity of 30 meter per second. Velocity देके रखा हुआ है, इसलिए आपको डायरेक्शन दी है टुवर्ड्स, डायरेक्शन देके रखी है। आफ्टर 10 सेकेंड्स, 10 सेकेंड बाद क्या होता है, its velocity becomes 40 metre per second towards north. पहले बॉडी जा रही थी ईस्ट डायरेक्शन में, अब बॉडी जाने लगी नॉर्थ डायरेक्शन में। आपको निकालना है एक्सिलरेशन। बॉडी जा रही है ईस्ट में, ठीक, इसके बाद बॉडी जाने लगी नॉर्थ में। ये है इनिशियल वेलोसिटी, ये है फाइनल वेलोसिटी। आपको निकालना है एक्सिलरेशन, आपको निकालना है एक्सिलरेशन जो कि होता है फाइनल minus initial, final minus initial divided by time, final minus initial divided by time in the vector form. देख लो यहाँ पे वेक्टर इक्वेशन लिखी हमने। अब अभी अभी मास्टर आपने बताया कि हम इसको V F minus V I ना पढ़ के हम रीड करेंगे इसको V F plus minus of V I. तो इसका क्या सिग्निफिकेंस अब जरा समझा भी दो, इतनी तारीफ तो कर दी आपने कॉन्सेप्ट की, बिल्कुल समझाता हूँ, सुनना ध्यान से, सुनो जरा ध्यान से। सबसे पहले तो ये जो वेक्टर है ना, इसको ठीक से अरेंज करो। जो वेक्टर्स आपने ड्रॉ किए हैं वी आई और वी एफ, इनको टेल टू टेल ज्वाइन करो। ये है वी एफ, ये है वी आई और ये है वी एफ है, हाँ जी बिल्कुल है। ये है वी आई और ये है वी एफ। अब आपको किन दो वेक्टर्स को ऐड करना है, कौन से दो वेक्टर्स का समेशन करना है आपको? आपको ऐड करना है वी एफ और माइनस वी आई। आपको एडअप करना है वी एफ और माइनस वी आई। आपको एडअप करना है वी एफ और माइनस वी आई। ये है वी एफ, ये है वी आई, तो माइनस वी आई क्या बन जाएगा, इसका उल्टी डायरेक्शन वाला माइनस वी आई कौन बन जाएगा, ये बन जाएगा माइनस वी आई। तो ज़रा अगर वो वी आई है तो ये कौन है, ये माइनस वी आई है। अगर वो वी आई है तो ये माइनस वी आई है। और आपको क्या करना है, आपको वी एफ और माइनस वी आई का रिजल्टेंट निकालना है। आपको वी एफ और माइनस वी आई का रिजल्टेंट निकालना है। इन दो का रिजल्टेंट आपको निकालना है, वी एफ और माइनस वी आई का। ठीक, कैसे निकालें? आपको देके रखा हुआ है वी आई कितना है मैग्नीट्यूड वाइज, माइनस वी आई का मैग्नीट्यूड कितना है चालीस, मैं मैग्नीट्यूड की बात कर रहा हूँ, ठीक है, चालीस, और ये कितना है, ये तीस है, तो इन दोनों का रिजल्टेंट कितना आ जाएगा, same formula root over A square plus B square plus two A B cos ninety, cos ninety की वैल्यू जीरो, यानी रिजल्टेंट इनका आ जाएगा वी एफ और माइनस वी आई का रिजल्टेंट आ जाएगा रूट ओवर तीस स्क्वायर प्लस चालीस स्क्वायर जो कि होता है पचास, और एक्सिलरेशन कितना आ जाएगा, एक्सिलरेशन आ जाएगा पचास डिवाइडेड बाय टाइम। टाइम कितना देके रखा हुआ था, दस सेकंड देके, ठीक है, तो आंसर आपका आ गया पाँच मीटर पर सेकंड स्क्वायर। आंसर आपका आ गया पाँच मीटर पर सेकंड स्क्वायर।
ये है सही जवाब, नोट कीजिए ध्यान से। अच्छा कॉन्सेप्ट है, मज़ेदार चीज़ है, अच्छे से लिख लो भाई सभी लोग इस बात को। ये बातें बढ़ाते हैं आगे, इंटरेस्टिंग चीज़ें चल रही। चलिए चलिए तो बातें बढ़ाते हैं आगे। अगला सवाल आपके सामने है ये, लाइन क्यों बनी आगे, इसको हटा देते। चलिए रीड द क्वेश्चन, क्या कह रहा है सवाल। अच्छा सवाल है, अच्छा कॉन्सेप्ट है। सवाल कहता है कि the particle moves a distance x in time t according to the equation. Equation आपको देके रखी हुई है। Acceleration of the particle is proportional to, acceleration इनमें से किस पे डिपेंड कर रहा है, किसके प्रोपोर्शनल है। पहले स्टेप क्या होनी चाहिए, जो डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन देके रखी है उसको उठा के रखो, और वो इक्वेशन है ये, है ना। अब आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है एक्सेलरेशन। तो पहली स्टेप होगी, आप फाइंड आउट कीजिए वेलोसिटी। वेलोसिटी को आप लिख देंगे dx by D T, differentiate किया जाए तो ये बन जाएगा minus one t plus five की पावर माइनस टू। अंदर आपने लिख दिया कितना बेटा, t plus five. Chain rule, अब t प्लस फाइव को डिफरेंशिएट करोगे तो वो वन आएगा, t का डिफरेंशिएशन t के रिस्पेक्ट में वन है। एक्सिलरेशन निकालते हैं, यदि हम एक्सिलरेशन निकालें तो वो बन जाएगा dv by d t, minus two यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन में आएगा, टू बन गया, ब्रैकेट की power minus two minus one minus three बन गया, और अंदर बचा t प्लस फाइव। अब t प्लस फाइव का डिफरेंशिएशन t के रिस्पेक्ट में फिर से वन। ये रिलेशंस आपके पास आ गए डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी और एक्सिलरेशन। अब हमको कंपेयर करना है एक्सिलरेशन वेलोसिटी या डिस्टेंस से। तो आइए देखते हैं प्रोपोर्शनैलिटी। क्या मैं एक्सेलरेशन को two times of t plus five t plus five power minus one का क्यूब ऐसे लिख सकता हूं? मास्टर ये करने से क्या फायदा? बेटा ये करने से फायदा ऐसा हुआ है कि आपने माइनस थ्री को माइनस वन इंटू थ्री लिख दिया, लेकिन उससे आपको एक रिलेशन मिल गया कि acceleration is proportional to t plus five की पावर माइनस वन, जो कि होता है डिस्टेंस का क्यूब। मतलब एक्सेलरेशन डिस्टेंस के क्यूब पे डिपेंड कर रहा है, एक्सेलरेशन डिस्टेंस के क्यूब पे डिपेंड कर रहा है। बहुत बढ़िया, मजे आ गए। लेकिन इनमें से तो कोई ऑप्शन मैच नहीं हो रहा, तो हमको निकालना पड़ेगा रिलेशन एक्सेलरेशन और वेलोसिटी का। तो वेलोसिटी के बारे में आपने अभी अभी क्या लिखा? वेलोसिटी के बारे में आपने लिखा कि वेलोसिटी प्रोपोर्शनल है, वेलोसिटी प्रोपोर्शनल है, ये क्या हो गया, एक हाँ, आपने लिखा कि वेलोसिटी प्रोपोर्शनल है t प्लस फाइव की पावर माइनस टू के। किसके प्रोपोर्शनल है? t प्लस फाइव की पावर माइनस टू के। ठीक है, ये आपने लिखा यहाँ पे से देख के, सामने से देख। अब हमको चाहिए एक्सिलरेशन का रिलेशन, तो क्या हम ऐसा लिख सकते हैं कि एक्सिलरेशन जो डिपेंड कर रहा है, एक्सिलरेशन जो डिपेंड कर रहा है t प्लस फाइव की पावर माइनस थ्री पे, तो इसको हमने लिख दिया a proportional to t plus five की पावर माइनस थ्री। अब कैसे हम लोग इसके बीच में वेलोसिटी को घुसाएं, कैसे हम लोग इसके बीच में वेलोसिटी को घुसाएं? क्या मैं दोनों तरफ, क्या मैं दोनों तरफ पावर, क्या मैं दोनों तरफ power minus one by two multiply कर सकता हूं? Can I take power minus one by two both the sides? इससे इक्वेशन को कोई फर्क नहीं पड़ता है, है ना। माइनस वन बाई टू किया तो ये प्लस बन गया, लेकिन आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन मिला कि आप t पावर या आप t प्लस फाइव को v की पावर माइनस वन बाई टू लिख सकते हैं। मैंने क्या किया, फिर से मैं बता रहा हूँ, दोनों तरफ power minus one by two multiply कर दी। किसी इक्वेशन में right hand side left hand side same चीज़ करूँ कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन रिलेशन हमको एक मिल गया कि मैं t प्लस फाइव की जगह पे उठा के रख सकता हूँ डायरेक्टली क्या, v की पावर माइनस एक बटा दो। ये उठा के हम डायरेक्टली रख सकते हैं, ये उठा के हम डायरेक्टली रख सकते हैं। तो आइए रख देते हैं, आइए रख देते हैं t प्लस फाइव की जगह पे। तो एक्सिलरेशन का प्रपोर्शन आ गया कितना, t प्लस फाइव, इसको आपने हटा के रख दिया v की पावर माइनस वन बाई टू, यहाँ आपने रखा v की पावर माइनस वन बाई टू, और इसके प्रपो इसके ऊपर क्या है, बाहर कौन सी पावर बैठी हुई है, बाहर माइनस थ्री बैठी हुई, तो ये बन जाएगा कितना, प्लस का थ्री बाई टू। तो एक्सिलरेशन प्रोपोर्शनल आ गया वेलोसिटी, वेलोसिटी, वेलोसिटी की पावर थ्री बाई टू के। आसान सा सवाल था, आराम से सॉल्व किया, इत्मीनान से, कोई हड़बड़ी नहीं, कोई जल्दबाजी नहीं, इजीली हमने निकाल दिया आंसर ए। ठीक है, कुछ भी नहीं, सिर्फ अरेंजमेंट था। देख के कई बार बच्चे बोलते हैं अरे यार सर ये तो बड़ा टफ सवाल पूछ लिया है ना, हमको एकदम से इतना डिफरेंशिएशन वगैरह समझ में नहीं आता है। मैं बोलता हूँ कि बस ये तीन इक्वेशन जनरेट कर लो और इनको रिलेट कर लो, एक बार में आपको आंसर मिल जाए। चलो बातें बढ़ाते हैं आगे, चलिए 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 बातें बढ़ाते हैं।
अगला सवाल आपके सामने है ये, रीड कीजिए सवाल को, क्या कहता है ये। एक और अच्छा कॉन्सेप्ट है ये, 2009 AIPMT में पूछा है। कॉन्सेप्ट है यहाँ पे रिलेटिव मोशन का। तो पहले थोड़ी सी चर्चा कर ही लेते हैं रिलेटिव मोशन, पहले थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं रिलेटिव मोशन पे। रिलेटिव मोशन पे सीधी सी बात कि अगर ये ए है और ये बी है और दोनों चल रहे हैं, दोनों चल रहे हैं और किसी अलग-अलग स्पीड पे चल रहे हैं, एक वी ए पे चल रहा है, एक वी बी पे चल रहा है। आप ए पे बैठ के बी को देखो या बी पे बैठ के ए को देखो, आप ए पे बैठ के बी को देखो या बी पे बैठ के ए को देखो, आप बात करो ए की बी के रिस्पेक्ट में या आप बात करो बी की ए के रिस्पेक्ट में, तो चर्चा क्या बनेगी? चर्चा कुछ ऐसी बनेगी, वी ए बी को आप लिख देंगे V A minus V, V B A को आप लिखेंगे वी बी माइनस वी ए। लेकिन ध्यान देने वाली बात है ये डंडी जो हमने इसके ऊपर लगा दी, ये कहलाता है वेक्टर नोटेशन, ये कहलाता है वेक्टर नोटेशन। अब इसमें यदि मैं आपको एक केस दूं, इसमें यदि मैं आपको एक केस दूं कि बॉडी नंबर ए और body number B same direction में जा रही है, ये 10 की स्पीड पे जा रही है और ये 15 की स्पीड पे जा रही है, बहुत बढ़िया। आप ए पे बैठ के बी को देखो, प्रैक्टिकली फील करना बात को, ए पे बैठ जाओ, ए पे बैठ जाओ और बी पे देखो तो आपको बी दूर जाता हुआ दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है, लेकिन कितनी स्पीड से जाता हुआ दिख रहा है। आपने कहा कि वेलोसिटी, किसकी वेलोसिटी देखनी है? बी की। किस पे बैठ के देखनी है? ए पे बैठ के। तो आप लिखेंगे velocity of B as seen by A, velocity of B, velocity of B as seen by, as seen from A. तो आप क्या लिख देंगे वी बी ए को? आप इसको लिख देंगे वी बी माइनस वी ए, आप इसको लिख देंगे वी बी माइनस वी ए। तो वी बी ए कितना बन जाएगा? 15 माइनस 10, ये कितना आ रहा है? ये 5 मीटर पर सेकेंड, ये 5 मीटर पर सेकेंड। लेकिन इसी सिचुएशन में यदि मैं निकालता हूं, इस ही सिचुएशन में यदि मैं निकालता हूं, इस ही सिचुएशन में यदि मैं निकालता हूं वी ए बी, मतलब velocity of A as seen by B, मतलब बी पे बैठ के, बी पे बैठ के ए को देख रहा हूं, तो मैं क्या लिखूंगा? मैं लिखूंगा वी ए माइनस वी बी कितना बनेगा ये? 10 माइनस 15, मतलब माइनस का 5 मीटर पर सेकेंड। क्या अर्थ है इस बात का? इस बात का अर्थ ये है कि यदि मैं बी पे जाके बैठ जाता हूँ और ए को देखता हूँ तो क्योंकि मेरी स्पीड ज्यादा है, मैं तेजी से आगे जा रहा हूँ, मुझको लगेगा कि ए पीछे जा रहा है, इसलिए वहाँ पे नेगेटिव साइन आया है, इसीलिए इधर नेगेटिव साइन आया। तो ऐसा शब्दों में लिखना जरूर, शब्दों में लिखना जरूर। क्या है ये? ये है velocity of A as by B, यह है velocity of A as seen by, ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। ये एक केस आपको मैंने बताया। दूसरा केस क्या बन जाएगा? दूसरा केस डायरेक्टली ये बन जाएगा कि यदि दोनों एक डायरेक्शन में चल रहे हैं, दूसरा केस बन जाएगा कि यदि दोनों सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं तो आप क्या लिख देंगे? आप ये लिख देंगे कि ये दो बॉडीज हैं, ए है एक बी है, एक की स्पीड आपने ले ली वी ए बराबर 10 मीटर पर सेकेंड, वी बी बराबर 5 मीटर पर सेकेंड। अब आपको निकालना है velocity of A with respect to B, जिसको आप लिखते हैं V A minus V B. अब यहाँ पे जब आप डेटा सब्सटीट्यूट करेंगे तो आपको ध्यान देना पड़ेगा कि इनकी डायरेक्शंस क्या है। वी ए को आपने रखा 10, बहुत अच्छी बात है, माइनस वी बी को 5 रख दें, गुड़ गोबर हो जाएगा पूरा, माइनस पाँच मेरे भाई, माइनस पाँच क्यों रखा मेरे राजा? क्योंकि डायरेक्शन अपोजिट है। तो velocity of A as seen by B, अगर बी पे बैठ के ए को देखूँ तो हमें ऐसा प्रतीत होगा, हमें ऐसा लगेगा कि बॉडी जो ए है वो 10 से ना चलते हुए आए, 15 से चलते हुए आ रही है। और यही बात अगर मैं ए पे बैठ के बी को देखूँगा तो मुझको कितना मिलेगा? वेलोसिटी ऑफ ए, यहाँ पे ये भी निकाल देते हैं, velocity of B as seen by A, वो कितना बनेगा? वो बनेगा वी बी माइनस वी, वो बनेगा V B minus V. V B को कितना रखें, क्योंकि इस तरफ जा रहे हो तो कन्वेंशन सेट कर लो, इसको नेगेटिव इसको पॉजिटिव, तो इसको आप लिख दोगे माइनस फाइव माइनस ये प्लस है तो टेन, मतलब माइनस का पंद्रह मीटर पर सेकेंड। सर ये प्लस माइनस का क्या सिग्निफिकेंस है? बेटा किस पे बैठ के किसको देख रहे हो, बस ये चीज समझ लेना। आप पहले केस में, आप पहले केस में बी पे बैठ के ए को देख रहे थे, तो बी पे जब आप बैठे हो और ए को देख रहे हो तो वो आपको इधर आता हुआ दिख रहा और ये पॉजिटिव है। मैं ए पे बैठ के बी को देख रहा हूं तो वो मुझे इस तरफ आता हुआ दिख रहा है, ये नेगेटिव है। बस यही उलझते हैं बच्चे, जहां बच्चे उलझते हैं, जहां पे गलतियां होती है, मैं वो पॉइंट फिगर आउट कर रहा हूं, मैं वो पॉइंट आपको बता रहा हूं, ये सब आपको पता है, लेकिन गलती कहाँ होती है वो अगर आपने समझ लिया तो आप लोग जो है NEET में वो गलती नहीं करोगे। और जो सिली मिस्टेक्स के मार्क्स कटते हैं वो आपके नहीं कटेंगे। आपको एक छोटा सा एक मिनट का समय लेके आपको एक बात बताता हूँ, है ना, काम की बात है। आपको क्या लगता है कि NEET में ऑन एन एवरेज, NEET या जेईई जैसी बड़ी एग्जाम्स में ऑन एन एवरेज जो ऑल इंडिया रैंक अंडर 500 भी है ना, 1 2 10 इन रैंक्स की बात नहीं कर रहा हूँ, ऑल इंडिया रैंक अंडर 500 की भी बात कर रहा हूँ, सिली मिस्टेक कितनी करते होंगे ऑन एन एवरेज, NEET हो या जेईई मेंस हो, on an average, on an average total marks के 5% इस सिली मिस्टेक होती। 720 का 10% 72 और 720 का 5% 36 मार्क्स। NEET जैसी एग्जाम में टॉपर्स की बात कर रहा हूं मैं, ऑल इंडिया रैंक अंडर 500 की बात कर रहा हूं, वो स्टूडेंट्स भी 36 मार्क्स सिली मिस्टेक करते। 36 मार्क की सिली मिस्टेक अब बेहतरीन बच्चा भी कर रहा है, तो अगर वो सिर्फ अपने 36 मार्क्स बचा ले तो आपको नहीं लगता कि उसकी रैंक जो है वो 500 से 50 हो जाएगी? और जो 2000 पे खड़ा है वो तो 40-50 मार्क की सिली मिस्टेक कर रहा होगा। अगर वो सिर्फ अपनी सिली मिस्टेक्स हटा ले तो उसकी रैंक 500 हो जाएगी। जो 10,000 पे खड़ा है वो 2000 पे आ जाएगा, जो 1 लाख पे खड़ा है वो 40,000 पे आ जाएगा, जिसका सिलेक्शन नहीं होने वाला था उसका सिलेक्शन हो जाएगा, उसको मेडिकल सीट जाएगी, अगर सिर्फ वो अपनी सिली मिस्टेक्स पे ध्यान दे दे। सिली मिस्टेक इतना बड़ा पावर होता है सिली मिस्टेक। चलो बातें बढ़ाते हैं आगे, आगे आप खुद समझदार हो, मेरा काम था बताना। अब देखिए सवाल क्या है, सवाल आपके सामने बेटा ये है कि एक बस है वो मूव कर रही है 10 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से। Scooterist wishes to overtake the bus in 100 second. Bus is at a distance of 1 kilometer. एक बस है और एक स्कूटरिस्ट, एक बस है और एक स्कूटरिस्ट, ये रहा स्कूटरिस्ट, ठीक है, बना दिया है सब, मान लो स्कूटरिस्ट है। अब इनके बीच का डिस्टेंस कितना है, इनके बीच का डिस्टेंस कितना है, इनके बीच का डिस्टेंस है 1 किलोमीटर, यानी 1000 metre. Scooterist and bus, scooterist and bus, ठीक है, 1000 मीटर का डिस्टेंस है और टाइम आपको कितना दे के रखा हुआ है, इनके बीच का टाइम दे के रखा हुआ है 100 सेकेंड, ठीक है। कितना समय लग रहा है स्कूटरिस्ट को बस तक पहुँचने में? 100 सेकेंड लग रहे हैं। आपसे क्या पूछा है, आपसे पूछा है if the bus is at a distance of this much from the scooterist with what speed With what speed should the scooterist chase the bus? किस स्पीड से स्कूटरिस्ट को बस की तरफ बढ़ना चाहिए? इसको आपने कह दिया स्पीड ऑफ द स्कूटरिस्ट, इसको आपने कह दिया स्पीड ऑफ द बस। बहुत बढ़िया। फंडा क्या लगा है मास्टर? बेटा फंडा लगाओ रिलेटिव का। बस भी चल रही है, स्कूटर भी चल रहा है, सीधी सी बात है कि स्कूटर तेजी से चल रहा होगा तब जाके उसको पकड़ पाएगा। दोनों को मिलके कितना डिस्टेंस कवर करना है, दोनों को एक दूसरे को पकड़ने में, स्कूटर को बस को पकड़ने में, स्कूटर को बस को पकड़ने में कितना डिस्टेंस ट्रेवल करना है, तो हजार मीटर ट्रेवल करना है। तो क्या मैं ये लिख सकता हूं कि जो रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट है स्कूटर और बस का वो है एक हजार मीटर, वो है एक हजार, बिल्कुल है। जो रिलेटिव स्पीड है किसकी, जो रिलेटिव स्पीड है स्कूटर और बस की, क्या लिख दोगे आप उसको? Scooter with respect to bus, वो है वी एस माइनस वी, ठीक है। अब आपको क्या बोला है, bus is moving at this speed, time दे के रखा हुआ है, टाइम दे के रखा हुआ है। क्या मैं डायरेक्टली ये लिख सकता हूं कि कितना समय लगेगा इनको पकड़ने में? Relative displacement divided by the relative speed, कितनी बन जाएगी ये? एक हजार डिवाइडेड बाय टाइम कितना है, सौ सेकेंड है, तो ये कितनी आ गई, ये दस मीटर पर second. I am sorry, I am really sorry, sorry sorry sorry. Relative speed को हमने लिख दिया relative displacement divided by time, तो ये आ गया दस मीटर पर सेकेंड। रिलेटिव स्पीड आ गई दस मीटर पर सेकेंड, रिलेटिव स्पीड दस मीटर पर सेकेंड। तो यहां पे हम उठा के रख देंगे दस मीटर पर सेकेंड बराबर speed of scooter minus speed of bus, और बस की स्पीड देके रखी है दस, तो स्कूटर की स्पीड आ गई दस प्लस दस, जो कि होती है बीस मीटर पर सेकेंड, बीस मीटर पर सेकेंड। तो आपका आंसर मैच हो गया है ए। अच्छा कॉन्सेप्ट था, मजेदार सवाल था, कर लिया हमने, आंसर आपके सामने। ठीक है बेटा, इसी बात पे थोड़ा सा पानी पी लिया जाए, आप भी पी लो, पी लो पी लो।
हम्म, सवाल ढेर सारे हैं और मजेदार सवाल है, सारे डिस्कस करेंगे, डिटेल में डिस्कस करेंगे। चलिए आ जाते हैं डिस्कशन पे वापस। ये रिपीटेड सवाल है आपके सामने। Car moves from X to Y with a uniform speed VU and returns to the X with uniform speed VD. The average speed, अब इसने स्पीड पूछी है, एवरेज वेलोसिटी पूछी होती तो जीरो आती, जीरो आती, लेकिन एवरेज स्पीड पूछी है, एवरेज स्पीड पूछी है तो वो कितनी बन जाएगी? वो बन जाएगी two times of V one V two divided by V one plus V two, ठीक है, यानी कि आंसर आ जाएगा ए, कोई बड़ी बात नहीं है। चलिए अगला सवाल आपके सामने है ये, पढ़िए जरा सवाल को क्या कहता है। Position of a particle with respect to time along the x-axis is given by this equation, is given by this equation. बहुत बढ़िया। Where x is in meter and t is in second, what will be the position of this particle when it achieves maximum speed along the x direction? क्या बोल रहा है ये, पढ़ो ध्यान से पढ़ो। ये बोल रहा है कि क्या पोजीशन होगी पार्टिकल की, x की वैल्यू क्या होगी जब ये अपनी मैक्सिमम स्पीड पे होगा along the x direction. Sir ये मैक्सिमम स्पीड वाला फंडा क्या है, मैक्सिमम स्पीड वाला फंडा क्या है, समझते हैं थोड़ा इसको। अब आपने अगर ध्यान दिया हो तो ये पलटी वाला केस, ये केस पलटी वाला है, पलटी वाला केस है। एक्स को आपने क्या रख दिया, एक्स को आपने रख दिया nine t square minus t cube. Velocity क्या बन जाएगी, ये बन जाएगी eighteen t minus three t square. आओ थोड़ा सा इसको डिकोड करते हैं, थोड़ा सा इसको हम लोग समझते हैं, थोड़ा इस पे प्रकाश डालते हैं, है ना। एक्स और टी की अलग-अलग वैल्यूज की चर्चा करते हैं। एक तरफ मैंने लिख दिया टाइम, एक तरफ मैंने लिख दिया वेलोसिटी। T इक्वल टू जीरो पे वेलोसिटी जीरो, t इक्वल टू वन पे वेलोसिटी पंद्रह, t इक्वल टू टू पे वेलोसिटी कितनी, छत्तीस माइनस ये कितना बन जाएगा टू टू फोर फोर थ्री ट्वेल्व, ये बन जाएगा चौबीस, है ना। फिर इसके बाद t इक्वल टू थ्री करो, t इक्वल टू थ्री करो, कितना बनेगा, यहाँ पे थ्री करो, एटीन थ्री का कितना होता है, फिफ्टी फोर माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन और ये ट्वेंटी सेवन, कितना आ रहा है ये? ये आ रहा है सात और एक, ओ हो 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 ओ हो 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 सत्ताईस, तीन पे सत्ताईस। अब बढ़ा दो चार, चार कर दो, कितना बन जाएगा ये? ये बन जाएगा कितना, सेवेंटी फोर है ना, एटीन फोर सेवेंटी फोर माइनस माइनस चार करो जरा, सोलह माइनस सोलह इंटू तीन कितना होता है, अड़तालीस। क्या आ रहा है ये? चौदह में से आठ गए छः है ना, और यहाँ पे छः में से गए छब्बीस, बस समझो बात को, चार पे आ गया छब्बीस, चार पे आ गया छब्बीस। टाइम बढ़ता जा रहा है, स्पीड पहले बढ़ी, जीरो से सत्ताईस हुई, फिर उसके बाद छब्बीस हो गया। पाँच पे चेक कर, अट्ठारह इंटू पाँच, आठ पंजे चालीस, पाँच एकम पाँच और चार नब्बे, माइनस यहाँ पे पाँच का स्क्वायर कितना, पच्चीस या पिचहत्तर, कितना आ रहा है, पंद्रह आ रहा है। ओहो, टी इक्वल टू फाइव पे तो बहुत ही कम आ रहा है ये, पंद्रह ही आ रहा है ना, हाँ अस्सी और ये पंद्रह। ये तो मज़ेदार चीज़ है यार, क्यों गुरु, ये तो मज़ेदार चीज़ है। अब वैसे तो आपने ये यहीं से निकाल लिया कि टी इक्वल टू फोर पे, वैसे तो आपने यहाँ से पता कर लिया कि टी इक्वल टू थ्री पे, फोर पे नहीं, तो वन टू, हाँ टी इक्वल टू थ्री पे बॉडी की जो स्पीड है वो मैक्सिमम है, ये आपने पता कर लिया डेटा रख रख के, लेकिन हर बार तो ऐसा करेंगे नहीं ना, आंसर यहाँ से मिल जाएगा। टी इक्वल टू थ्री रखो, टी इक्वल टू थ्री रखो तो एक्स कितना आएगा, थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन, एट्टी वन माइनस सत्ताईस कितना होता है, इक्यासी माइनस सत्ताईस कितना बन जाएगा ये, चार है ना, सिक्सटी फोर, फिफ्टी फोर बनेगा, सिक्सटी फोर बनेगा। एक सेकेंड, ये गया, अच्छा सॉरी, सात में से दो गए पाँच, फिफ्टी फोर। आंसर तो ऐसे आ रहा है फिफ्टी फोर मीटर, मैच भी हो रहा है, दिख रहा है ऑप्शंस में फिफ्टी फोर मीटर मैच हो रहा है, लेकिन क्या ये समझदारी है कि हम डेटा रख रख के सवाल को सॉल्व करें? क्या हमको NEET में ऐसा करना है? बिल्कुल भी नहीं। पहली बात तो अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि चल क्या रहा है। ये आपको समझ में आया? मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया कि हो क्या रहा है, बढ़ कब रहा है, घट कब रहा है। अब इसको सॉल्व करने का के के टी देता हूँ, तरीका देता हूँ। आइए, इतनी मेहनत थोड़ी करनी है जीवन में, यही अगर करने बैठ गए तो एक ही सवाल हो पाएगा NEET में, है ना। आओ अब करते हैं इसको सॉल्व। अब करते हैं, लगाते हैं सरल सा फंडा। क्या है फंडा? फंडा है concept of maxima minima, concept of maxima minima.
आपने वेलोसिटी निकाली, आपने वेलोसिटी निकाली, आपसे पूछा है पोजीशन निकालो जब वेलोसिटी या स्पीड मैक्सिमम हो। कोई भी फंक्शन, कोई भी फंक्शन मैक्सिमम या मिनिमम कब होता है? जब उसका डिफरेंशियल जीरो हो, जीरो हो। अब इनको डिफरेंशिएट तो करो, अरे डिफरेंशिएट तो करो, 18 माइनस डिफरेंशिएट करो, 60 इक्वल टू जीरो, कितना बन जाएगा ये, कितना बन जाएगा ये? 3 बन जाएगा, 3 3 3, जो कि आप ऐसे भी निकाल चुके थे, फिर से ऐसे भी आ गया। देख लो, very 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 important discussion, बहुत बेहतरीन, बहुत मजेदार, बहुत काम का डिस्कशन चल रहा है मेरे भाई, ध्यान देना मेरे भाई। चार बना दी, यहां से भी निकाला, वहां से भी निकाला, बस अब ये जो मिल गया इसको सब्सटीट्यूट कर दो। किसी के मन में ये आ रहा हो कि सर ये मैक्सिमम ही है, ये कैसे पता चलेगा? डबल डिफरेंशिएट करो, नेगेटिव आना चाहिए, डबल डिफरेंशिएट करो, नेगेटिव आना चाहिए। कल डबल डिफरेंशिएट इसको कितना आएगा ये, फिर से डिफरेंशिएट कर, माइनस सिक्स आएगा। माइनस सिक्स मतलब नेगेटिव, नेगेटिव आ रहा है मतलब मैक्सिमा की ही कंडीशन। तो यहाँ पे t इक्वल टू थ्री रख दे, x कितना आ जाएगा, x आ जाएगा नाइन इंटू थ्री का स्क्वायर माइनस थ्री का क्यूब, आंसर आ जाएगा चौपन। This is the answer. हर तरह से सवाल आपको करके दिखा दिया, हर तरह से डिस्कशन करके दिखा दिया। इसको अच्छे से नोट कर लो, मैं साइड में बताता हूँ। चलो तो फिर बातें बढ़ा देते हैं आगे। अगला सवाल आपके सामने है, ये पढ़ो जरा सवाल को। Particle moves along a straight line O X, बड़ी अच्छी बात है। अब क्या कहा जा रहा है, इक्वेशन आपको दे के रखी है, okay. How long would it take for the particle to come to rest? तो ये तो बहुत ही डायरेक्ट सवाल है, इसको मैं डायरेक्टली कर रहा हूँ, है ना, क्योंकि कई सवाल ऐसे कर चुके हैं। स्ट्रेट फॉरवर्ड वेलोसिटी बन जाएगी twelve minus three T square, और आपको कहा है कि वेलोसिटी होनी चाहिए ज़ीरो, तो किस समय पे हो रही है ज़ीरो? ये हो रही है ट्वेल्व माइनस चार, दो टी इक्वल टू टू सेकेंड पे ज़ीरो हो रही है। अब दो सेकेंड पे तो ज़ीरो हो रही है, लेकिन ये पूछ क्या रहा है, ये पूछ क्या रहा है कि how long would the particle travel before coming to rest. दो सेकेंड में पार्टिकल की वेलोसिटी ज़ीरो हो रही है, तो क्या मैं डायरेक्टली दो सेकेंड की पोजीशन निकाल लूं? निकाल के देखते हैं। पोजीशन एट टू सेकेंड कितनी आ रही है, वो आ रही है चालीस प्लस दो इंटू बारह चौबीस माइनस आठ, यानी कि आ रही है ये चालीस प्लस सोलह यानी छप्पन आ रही है। और ऑप्शन दिख रहा है, ऑप्शन दिख रहा है, ऑप्शन दिख रहा है, लेकिन मरवा देगा ये ऑप्शन, सही ऑप्शन नहीं है ये। क्यों? क्योंकि पार्टिकल t इक्वल टू ज़ीरो पे किधर खड़ा था वो भी तो ज़रा देखो, वो खुद 40 पे खड़ा हुआ था और दो सेकंड पे वो छप्पन पे खड़ा है, तो क्या उसने छप्पन मीटर चला है? Particle x equal to zero पे 40 मीटर पे खड़ा था, particle T sorry t equal to zero पे, t इक्वल टू ज़ीरो पे जो आपकी रेफरेंस लाइन है, ये ऑलरेडी मान लो ये x इक्वल टू ज़ीरो है, तो पार्टिकल यहाँ तो खड़ा हुआ था, 40 पे खड़ा हुआ था पार्टिकल ऑलरेडी। कब? T इक्वल टू ज़ीरो पे भागना शुरू किया उसने और दो सेकंड पे वो पाया गया कहाँ? दो सेकंड पे वो पाया गया कहाँ? छप्पन मीटर, छप्पन पे पाया गया, कहाँ पे? छप्पन मीटर। हाँ ये ना, कितना चला है वो? सोलह मीटर चला है। बस यही गलती होती है कॉमनली, यही मिस्टेक करते हैं बच्चे, छप्पन मार्क कर देते हैं डायरेक्टली देख के, गई भैंस पानी। ठीक है, चलो तो फिर इसी बात पे बातें बढ़ा देते हैं आगे। अगला सवाल पढ़ लीजिए सभी लोग, रीड करो क्वेश्चन। ये भी बढ़िया सवाल है, इसमें भी बच्चे बहुत उलझते हैं। क्यों? क्योंकि इक्वेशन की वजह से, मैथ्स की वजह से उलझते हैं, फिजिक्स की वजह से नहीं उलझते। मैं आपको करके दिखा रहा हूँ ये सवाल, देखो ध्यान। क्या बोल रहा है बेटा सवाल, पढ़ो। सवाल बोलता है displacement of a particle vary कर रही है टाइम के साथ इस इक्वेशन से, और ए बी अल्फा बीटा सभी पॉजिटिव कांस्टेंट हैं, तो वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल बढ़ेगी, घटेगी, बढ़ती रहेगी, फिर जीरो होगी, क्या होगी पता करना है। तो हम इसको डिफरेंशिएट करते हैं। क्या हम वेलोसिटी को dx by D T लिखते हैं? हाँ सर लिखते हैं। तो क्या हम इसको डिफरेंशिएट करके minus A alpha e to the power minus alpha t minus one ऐसा लिख सकते हैं? डिफरेंशिएट कर दिया ना, x to the power n into x to the power n minus one, n यानी ये टर्म मल्टीप्लिकेशन में आ गई और इसमें एन माइनस वन। ठीक है सभी लोग, कोई दिक्कत किसी को भी? हाँ, तो आगे क्या बन जाएगा, आगे क्या बन जाएगा, आगे क्या बन जाएगा यहाँ पे? हाँ यहाँ पे बन जाएगा plus beta b e to the power beta t minus one. ठीक है, ये वेलोसिटी आ गई। अब यदि इस पे ध्यान दिया जाए, यदि इस पे ध्यान दिया जाए तो देखो समय बढ़ेगा तो इस क्वांटिटी पे क्या फर्क पड़ेगा, और समय के बढ़ने से इस क्वांटिटी पे क्या फर्क। क्या मैं इस क्वांटिटी को, क्या मैं वेलोसिटी को थोड़ा सा अरेंज करके minus A alpha divided by e to the power minus इसका कॉमन निकालो और इसको एस, alpha t plus one, ऐसा लिख सकता हूं, बिल्कुल लिख सकता हूं, plus beta b e to the power beta t minus one. अब टाइम बढ़ता जाएगा, टाइम बढ़ता जाएगा, ये क्वांटिटी बढ़ती जाएगी, टाइम बढ़ता जाएगा, नीचे की क्वांटिटी बढ़ेगी, ओवरऑल क्वांटिटी घटती जाएगी। मतलब ये जो वेलोसिटी है ये ओवरऑल टर्म बढ़ती जाएगी, वेलोसिटी इंक्रीज करती जाएगी समय के साथ, समय के साथ वेलोसिटी बढ़ती जाएगी, ये ओवरऑल टर्म बढ़ती जाएगी, ये ओवरऑल टर्म घटती जाएगी, तो नेट इनका डिफरेंस बढ़ता जाएगा, मतलब वेलोसिटी बढ़ती चली। ठीक है, चलिए अगला सवाल आपके सामने आ रहा है ये। अब ये सवाल, कई सवाल, दसियों सवाल हम इस पे कर चुके हैं, तो सेम क्वेश्चंस को मैं रिपीट नहीं कर रहा हूँ। डिस्प्लेसमेंट दे के रखा है, एक्सेलरेशन पूछा है टी इक्वल टू वन पे, कीजिए और कमेंट में आंसर दीजिए। अगर आपका नहीं बनता है तो मुझे बताइए, मैं बिल्कुल इसको रिकॉर्ड करके आपको दे दूंगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल आपके सामने है ये। अब ये क्या कह रहा है, position x of a particle varies with time according to this equation. अच्छी बात है। Acceleration of the particle will be zero at time. बहुत बेसिक सवाल है, इसको सॉल्व करने में टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। ठीक है, एक जैसे सवाल कुछ आ गए हैं, कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग चर्चा बढ़ा रहे हैं आगे से। सेम क्वेश्चन करने का कोई सेंस नहीं, कुछ नए सवाल करते। पढ़िए जरा सवाल। Train of length 150 metre is going towards north direction at a speed of 10 meter per second. A parrot flies at a speed of 5 meter per second towards the south direction parallel to the railway track. The time taken by the parrot to cross the train. क्या कहा जा रहा है, एक ट्रेन है, अच्छी बात है, ये रही ट्रेन, और एक पैरेट है। ट्रेन की लेंथ कितनी देके रखी है, ट्रेन की लेंथ एल मान लो, एल कितना है 150 मीटर है। ओके, अब ये कहाँ जा रही है, ये एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जा रही है, मान लो नॉर्थ में जा रही है। और एक पैरेट है, पैरेट किस दिशा में जा रहा है, पैरेट अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, पैरेट जा रहा है अपोजिट डायरेक्शन में, वेलोसिटी ऑफ पैरेट। ठीक है, ये आपने बना दिया पैरेट, उसकी खुद की स्पीड देके रखी हुई। Time taken by the parrot to cross, तो क्या मैं टाइम को relative distance upon relative speed लिख सकता हूं? हाँ सर बिल्कुल लिख सकते हो। तो बेटा लिख दो, रिलेटिव डिस्टेंस या रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट इनका कितना है, 150 मीटर, और रिलेटिव स्पीड कितनी बन जाएगी, वी रिलेटिव, क्योंकि ये दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है, बन जाएगी वी टी प्लस वी पी। कितना हो जाता है ये, ये हो जाता है 10 प्लस 5 यानी कि 15।
ठीक है, रख दो डेटा उठा के, कितना समय लगेगा? दस सेकेंड लगेगा। सर क्या कोई डायरेक्ट तरीका है इसको सॉल्व करने का? बिल्कुल, आपको पेन भी नहीं उठाना, ये पेन हमने रख दिया। ठीक, अब मुझको ये बताओ कि ट्रेन और पैरेट टोटल क्रॉस करने में कितना डिस्टेंस ट्रैवल होना चाहिए? सर ट्रेन की लेंथ के बराबर ट्रैवल होना चाहिए, यानी कितनी है ट्रेन की लेंथ? डेढ़ सौ मीटर, दस मीटर पर सेकेंड, पाँच मीटर पर सेकेंड, सेम डायरेक्ट अपोजिट डायरेक्शन कितनी बन गई? कितनी बन गई? पंद्रह, एक सौ पचास बटे पंद्रह कितना आ गया? हलवा था। चलो बहुत बढ़िया, आसान सवाल था बिल्कुल। बातें बढ़ाते हैं आगे। अगला सवाल आपके सामने है, ये थोड़ा सा अलग सवाल है, ये वो करेंगे हम लोग, ठीक है। थोड़ा पुराना सवाल है लेकिन करेंगे इसको, क्यों? क्योंकि कॉन्सेप्ट अच्छा है। A bus travelling the first one third distance at a speed of 10 kilometre per hour, next one third at 20 kilometre per hour and last one third at 60 kilometre per hour. Master आपने वन थर्ड वन थर्ड का तो कोई फॉर्मूला बताया ही नहीं हमको, आपने अभी तक एक भी फॉर्मूला ऐसा नहीं बताया मास्टर जिसमें वन थर्ड वन थर्ड वाली बात की हो। बेटा मुझको एक बात बताओ, मुझको एक बात बताओ कि एवरेज निकालना क्या आपको, एवरेज स्पीड, क्या आपको इसका फॉर्मूला पता है? हाँ मास्टर पता है। क्या इसका फॉर्मूला मैंने आपको बताया? हाँ मास्टर बिल्कुल बताया। तो बस सवाल हो जाएगा कि आपने तीन बराबर डिस्टेंसेस मार्क कर लिए हैं, ठीक है, ये आपने तीन बराबर डिस्टेंसेस मार्क कर ली हैं, एक्स, एक्स और एक्स। यहाँ पे स्पीड आपने लिख दी है वी वन, यहाँ पे स्पीड लिख दी है वी टू, यहाँ पे स्पीड लिख दी है वी थ्री। तो एवरेज स्पीड को आप क्या लिखते हैं? सर हम लिखते हैं total distance divided by total time. लिख दो, जो लिखते हो वही लिखो, खेल खत्म। क्या बात कर रहे हो सर, खेल खत्म? हाँ बेटा खेल खत्म, इतना ही था, हो गया सवाल खत्म, गया, बाय बाय। <laughs> आपने लिखा average speed is total distance, कितना है टोटल डिस्टेंस? टोटल डिस्टेंस है three x divided by total time, कितना है टोटल टाइम? टी वन को लिखोगे distance upon speed, distance upon speed, T two को लिखोगे distance upon speed, T three को लिखोगे डिस्टेंस अपॉन स्पीड। कितना बन जाएगा ये? कितना बन जाएगा ये? ये बन जाएगा, ये बन जाएगा, जनरल एक्सप्रेशन दे रहा हूँ, आंसर तो हम निकाल लेंगे। Three V one V two V three divided by V one V two plus V two V three plus V three V one. ये बन गया जनरल एक्सप्रेशन, ये बन गया जनरल एक्सप्रेशन। कितना आ गया आपके सामने आंसर? आपके सामने आंसर आ गया three times of V one V two V three, दस बीस साठ अपॉन दस इंटू बीस कितना दो सौ प्लस बीस इंटू साठ वन टू जीरो जीरो प्लस दस इंटू साठ छः सौ, छः सौ दो सौ आठ सौ, आठ सौ बारह सौ, दो हज़ार। कितना बन गया ये? इसको कहाँ कर लें हम लोग, थोड़ा सा इधर ही कर लेते हैं। कितना बन गया ये? ये बन गया थ्री टू ज़ा सिक्स, है ना, सिक्स हंड्रेड इंटू सिक्स यानी थ्री सिक्स जीरो जीरो, जीरो लग जाएंगे, तीन जीरो लग जाएंगे, तीन जीरो लग गए बिल्कुल, डिवाइडेड बाय दो हज़ार, तो आंसर आ गया अट्ठारह kilometre per hour, eighteen kilometre per hour. आसान सवाल था, पूरा डिराइव किया, कॉन्सेप्ट पूरा समझा हमने, इसलिए हमको थोड़ा सा समय लगा। लेकिन अगर आपको डायरेक्टली कॉन्सेप्ट पता, स्ट्रेट फॉरवर्ड फॉर्मूला उठा के रखो, उधर मारो, चिपकाओ और आंसर निकालो, इतनी सी बात है। चलो नोट कर लो ज़रा सभी लोग। चलो तो फिर बातें बढ़ाते हैं आगे, वापस आ जाते हैं कुछ लेटेस्ट वाले सवालों पे। पढ़ो ज़रा सवाल, एकदम बिल्कुल लेटेस्ट सवाल है, झमाझम 2021 का सवाल। कब का सवाल है ये? 2021 का सवाल। क्या कहता है ये? कार स्टार्ट्स फ्रॉम रेस्ट, अच्छी बात है, and accelerates at 5 metre per second square. At t equal to 4 second a ball is dropped out, okay, from a window by a person sitting in the car. What is the velocity and acceleration of the ball at 6 second? समझना बात को। एक कार चल रही है, कार ने चलना स्टार्ट किया रेस्ट से, बना देते हैं सिचुएशन, ये रही कार, ठीक है, ये रही कार, कार के अंदर बैठे हो आप, कार ने रेस्ट से चलना स्टार्ट किया, कार की इनिशियल वेलोसिटी आपने लिख दी जीरो, ना, u equal to zero. Car का एक्सिलरेशन दे के रखा हुआ है पांच मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अब चार सेकेंड तक पहुंचते पहुंचते, चार सेकेंड तक पहुंचते पहुंचते कार ने कुछ वेलोसिटी गेन कर ली होगी। चार सेकेंड तक पहुंचते पहुंचते कार ने कुछ वेलोसिटी गेन कर ली होगी। कितनी कर ली होगी? V equals to U plus A T. X direction में बात चल रही है, ठीक है, ठीक। इनिशियल वेलोसिटी जीरो, एक्सेलरेशन पाँच और टाइम चार सेकंड तक चली है कार, तो कितना आ गया ये? ये आ गया बीस मीटर पर सेकंड। मतलब एक्स डायरेक्शन में बॉडी की स्पीड हो चुकी है बीस मीटर पर सेकंड। चार सेकंड बाद कार जो है उसकी स्पीड हो चुकी है कितनी? बीस मीटर पर सेकंड, है ना। कार की स्पीड एक्स डायरेक्शन में आ चुकी है बीस मीटर पर सेकंड। अब आपने क्या किया, आपने t equal to four second पे उस कार में से एक बॉल को गिरा दिया। अब जैसे ही आपने बॉल को गिराया तो कार की जो स्पीड थी वो तो बॉल के पास रहेगी। अरे भैया बॉल के पास कार की स्पीड तो रहेगी ना, कार में से बॉल को गिराया है तो एक्स डायरेक्शन की स्पीड तो है बॉल के पास और वो कांस्टेंट रहेगी। तो मैंने जीरो क्यों लिख दिया, 20, वो तो कांस्टेंट मेंटेन रहेगी। आप बात कर रहे हो कि 6 सेकंड पे क्या हो रहा है, आप ये कह रहे हो कि 6 सेकंड पे क्या हो रहा है। 6 सेकंड पे ये थोड़ी नीचे भी आई है, बॉडी के पास आगे भी बढ़ रही है और नीचे भी आ रही है, तो नीचे के डायरेक्शन में भी कुछ स्पीड आई है उसके पास। कितनी आई है? V equals to U, initial drop किए ना, तो y डायरेक्शन की इनिशियल स्पीड तो 0 प्लस g, एक्सेलरेशन g के बराबर इंटू t। अब t इक्वल टू 4 सेकेंड पे बॉडी इधर है और t इक्वल टू 6 सेकेंड पे बॉडी इधर है, तो वेलोसिटी कितनी आ गई? वेलोसिटी आ गई g यानी 10 इंटू टू ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। आपको क्या निकालना है? आपको नेट वेलोसिटी निकालनी है बॉडी की, आपको नेट वेलोसिटी निकालनी है बॉडी की। तो जो बॉडी के पास एक्स और वाई डायरेक्शन दोनों में वेलोसिटी हो, उसकी नेट वेलोसिटी कितनी कहलाएगी? उसकी नेट वेलोसिटी कहलाएगी इतनी, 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 V X square plus V Y square. V X कितना है? 20, वी वाई कितना है? 20, तो रिजल्टेंट कितना आ गया? रिजल्टेंट आ गया 20 रूट टू मीटर पर सेकेंड। अब 20 रूट टू तो दो ऑप्शंस में है, एक्सेलरेशन भी पता करना है आपको। अब एक बात बताओ कि एक बॉडी जिसको आपने ड्रॉप कर दिया, जो आगे बढ़ रही थी, ठीक है, एक्स डायरेक्शन में तो कोई इन्फ्लुएंस आपका उस पर बचा नहीं, एक्स डायरेक्शन का एक्सेलरेशन जीरो, लेकिन ग्रेविटी लगना थोड़ी ना बंद हो जाएगी। अरे बॉडी पे चलो एक बार वो छूट गई, कार में से निकल गई, तो एक्स डायरेक्शन का एक्सेलरेशन तो निपट गया, लेकिन वाई का एक्सेलरेशन तो बचा हुआ है जी डाउनवर्ड्स, हाँ या ना? तो एक्सेलरेशन कितना आ जाएगा? 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर और वेलोसिटी 20 रूट टू मीटर पर सेकेंड। इस बात को ध्यान से नोट, काम की बात है, अच्छे से लिखो। चलो तो फिर बातें बढ़ा देते हैं आगे। अगला सवाल आपके सामने है, ये रीड कर लो, neet 2021 का फिर से एक और लेटेस्ट सवाल, झमाझम करेंगे बिल्कुल। क्या बोलता है सवाल? सवाल कहता है a small block slides down on a smooth inclined plane starting from rest at t equal to 0. T equal to 0 पे बॉडी रेस्ट पे थी, स्लाइड करना स्टार्ट कर रही। Let Sn be the distance traveled by the block in the interval t equal to n minus 1 to t equal to n. N minus 1 से लेके n के इंटरवल में बॉडी ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया? Sn कर लिया। आपको रेशो चाहिए Sn is to Sn plus 1. Sn क्या है? Sn n minus 1 से n, मतलब पता है हमको कि S फिफ्थ लिखूं, फिफ्थ सेकेंड का डिस्प्लेसमेंट, तो वो कौन सा होता है? वो 4 से लेके 5 में जो बॉडी ट्रैवल कर रही है वो होता है, है ना। और इसका एक्सप्रेशन क्या आता है? इसका आता है u plus a by two, लिख देता हूं पहले, है ना, ताकि कोई कंफ्यूज ना हो, ब्रैकेट टू एन माइनस वन। बढ़िया। अब एस एन आपने निकाल दिया, U की value zero, a by two bracket two n minus one. ये एक्सप्रेशन आपके सामने आ चुका है एस एन का, एनथ सेकेंड के डिस्प्लेसमेंट का, एन प्लस वनथ सेकेंड का डिस्प्लेसमेंट निकालना है, मतलब एन से एन प्लस वन का डिस्प्लेसमेंट। अभी हमने एन माइनस वन से एन का निकाला, अब उसके अगले सेकंड का निकालना है, तो मैं क्या लिख दूंगा, एन की जगह पे सिंपली उठा के रख दूंगा एन प्लस वन। तरीका बताऊं तो तरीका ये होता है, एस एन प्लस वन अगर आपको निकालना है तो ये होता है S N S sorry N plus one minus S N, ठीक है। और अगर आपको एस एन निकालना है तो वो होता है displacement in n seconds minus displacement in n minus one seconds. For example, यदि एक बॉडी पाँच सेकेंड में इतना चलती है, ठीक है, और चार सेकेंड में इतना चलती है, तो पांचवें सेकेंड में, पांचवें सेकेंड में इतना चलती है, पांच सेकेंड में इतना, चार सेकेंड में पीली लाइन, तो पांचवें सेकेंड में इतना। अब उम्मीद करता हूं कि समझ में आ रही है बात क्या बोल रहा हूं मैं, ठीक है। तो एस एन प्लस वन कितना बन जाएगा, वो बन जाएगा a by two bracket two into N की जगह पे एन प्लस वन रखो माइनस वन, तो ये कितना बन जाएगा two n plus two minus one, यानी two n plus two n plus two minus one, यानी टू एन प्लस, ठीक है। दोनों बातों को डिवाइड कर दो, दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर दो, आपको रिलेशन मिल चुका है two n minus one upon two n plus one, क्या आ गया आपके सामने। आसान था, हलवा था बिल्कुल, ठीक है। अगर कॉन्सेप्ट पता है तो हर सवाल NEET का हलवा ही लगता है, एग्जाम ही ऐसी है, बेसिक पता है, सरल सरल से क्वेश्चन बनते हैं। कोई भी व्यक्ति NEET में जो ठीक तरीके से पढ़ रहा है एक सौ पचास प्लस आराम से स्कोर कर सकता है, और जिसने ईमानदारी से इस तरह की सीधी एक सौ सत्तर उसके लिए बड़ी बात नहीं है। कि मैं बार बार कहता हूँ, फिर कह रहा हूँ और आखिरी दिन तक कहते रहूँगा, कुछ बच्चे वाकई में उस बात को मान के लेके आएंगे, दिखाएंगे marks. A person sitting in the ground floor of a building notices through the window of a height one point five meter a ball dropped from the roof of the building crosses the window in point one second. What is the velocity of the ball when it is at the topmost point of the window? क्या बोल रहा है ये कि एक व्यक्ति जमीन पे खड़े होके एक बॉल को गिरते हुए देख रहा है और वो खिड़की को क्रॉस करती है। थोड़ा बना लेते हैं, ठीक है। आदमी जो है, ये रहा आदमी, ग्राउंड फ्लोर पे खड़ा हुआ है, बैठा हुआ है और नज़ारे देख रहा है, वो गेंद वेंद गिर गिर रही है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है ना कि यहाँ पे एक विंडो है, यहाँ पे एक विंडो है, कितनी है ये विंडो की लेंथ? ये विंडो की लेंथ कुछ एक्स मान है, इसकी लेंथ, लेंथ कुछ एक्स मान, ठीक। आपने एक बॉल ड्रॉप कर दी ऊपर से, आपने एक बॉल ऊपर से ड्रॉप कर दी, गिरी गिरी गिरी, जा रही है नीचे, सरक रही है। अब ये हाइट कितनी दे के रखी है आपको? एक्स आपको दे के रखा हुआ है कितना? एक्स आपको दे के रखा हुआ है 1.5 का डिस्टेंस। टाइम कितना लग रहा है क्रॉस करने के लिए? टाइम लग रहा है 0.1 सेकेंड। एक्सेलरेशन कितना है? जी, और डायरेक्शन डाउनवर्ड से पता है हमको। आपको इस पॉइंट की वेलोसिटी निकालनी, ठीक है। क्या हम लोग directly s equals to U T plus half A T square apply कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, तो कर देते हैं। एस कितना दे के रखा है? 1.5 मीटर। यू पता करना है, टाइम 0.1 सेकेंड, तो यू बाई टेन लिख दिया, plus one by two into ten into point one का स्क्वायर वन बाई हंड्रेड, तो ये कितना बन गया? ये बन गया कितना? ये बन गया एक बटा बीस। तो कितना आ गया आपके पास? आपके पास आ गया u by ten equals to fifteen by ten minus one by twenty. Arrange कर लो थोड़ा, कितना बनता है ये। पहले तो ये पहली फुर्सत में 10 काट दो इधर से, ठीक है। तो u कितना आ गया? U आ गया, एलसीएम ले लो वहां पे जरा, 30 माइनस एक बटा दो कितना होता है ये? अच्छा, g की वैल्यू 9.8 लेनी होगी, g की वैल्यू 9.8 लेनी होगी, ऑप्शन देख के लग रहा है मुझे। अच्छा नहीं, 10 ही दिया उसने, बढ़िया, चलने दो फिर तो। कितना बन गया ये? उनतीस माइनस, उनतीस बटा दो यानी 14.5 metre per second is the answer. आसान सवाल था, कोई बड़ी बात नहीं थी, कैलकुलेशन भी कोई बहुत ज़्यादा हाई फाई नहीं थे, ठीक है। ऐसे सवाल आना मतलब सौभाग्य की बात, ऐसे सवाल आना यानी सौभाग्य की बात, ठीक है ना। चलो बातें बढ़ा देते हैं आगे। 2020 का सवाल तो बताओ, लेटेस्ट सवाल है सारे और इतने इजी इजी पूछे हुए हैं। अगला सवाल फिर से neet 2020 का ही है। Ball is thrown vertically downward. अब बॉल आपने ड्रॉप नहीं की है, बॉल आपने थ्रो की है किसी स्पीड से, किस स्पीड से? 20 मीटर पर सेकेंड से, एक टावर के टॉप से। ये रहा टावर का टॉप, देखते चलो, बनाते चलो, पूरा विजुअलाइज करते चलो, आनंद लो तुम तो चीज़ों का। मैं बोलता हूँ कि बाकी सारी चीज़ें हटाओ, आनंद लो लेक्चर, मज़ा आना चाहिए, मज़ा आएगा।
तो चलती जाएगी बातें, ठीक है। ये रही बॉल, इसको आपने ड्रॉप कर दिया कुछ यू वेलोसिटी से और वेलोसिटी देके रखी है 20 मीटर पर सेकेंड। आपको कितनी हाइट दे के रखी हुई है? अच्छा हाइट ही पता करनी है, एच ही तो पता करना है, ठीक है। अब बॉडी जब नीचे पहुंचती है तब उसकी स्पीड कितनी हो जाती है? उसकी स्पीड हो जाती है 80 मीटर पर सेकेंड। कितनी हो जाती है उसकी स्पीड? उसकी स्पीड हो जाती है 80 मीटर पर सेकेंड, मीटर। एक्सेलरेशन आपको पता है। क्या हम लोग v square equals to U square plus two A S equation लगा सकते हैं? बिल्कुल लगा सकते हैं। We square कितना बन गया? 80 का स्क्वायर 6400, ये बन गया यू स्क्वायर कितना? 400 plus two into G twenty into S twenty S, तो ये बन गया कितना? 6000 बटा ट्वेंटी, क्या गया एस कितना है ये? गया गया कितना? 800, ओ सॉरी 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 300, 300 metre is the answer. Easy question, हलवा सवाल 2020 का। आप लोगों को तो मतलब मजा आ जाएंगे, इतना आसान सवाल कभी रियली पूछ लिया तो। 2020 में पूछा हुआ लेटेस्ट सवाल, इतना सिंपल सा। चलो अगला सवाल आपके सामने है ये, पढ़ो जरा सवाल को। Person standing on the floor of an elevator, elevator के फ्लोर पे एक व्यक्ति खड़ा हुआ है। मान लो तुम खड़े हो, ये तुम खड़े हो गए एलिवेटर के फ्लोर पे, ये आप हैं और आप खड़े हैं एलिवेटर के फ्लोर पे, ठीक है। ड्रॉप्स अ कॉइन, इसने एक सिक्का गिराया, इसने, इसने इसके दिमाग में थोड़ी तिगड़म आई, बोला क्यों खड़ा रहूं मैं, क्यों ना मैं टॉस कर लूं। टॉस कर रहा था, हेड आया तो साबित हो जाएगा कि ये पगला है, टेल आया तो साबित हो जाएगा कि महापगला है, ठीक है। हेड में पागल, टेल में महापागल, क्योंकि तभी तो ऐसी हरकतें कर रहा है। कौन सिक्का उछालता है भाई कॉइन में, है फालतूगिरी कर रहा है, सिलेबस बढ़ा रहा है, क्वेश्चन बढ़ा रहा है, क्यों मुँह देखो। इसने उछाला उछाला और इसने देखा कि ये कुछ समय में गिर रहा है, कुछ टाइम में नीचे गिर रहा है, ठीक है। The coin reaches the floor in the time t1 if the elevator is at rest and in time t2 if the elevator is moving with moving uniformly. Uniformly का मतलब क्या होता है? यूनिफॉर्मली का मतलब होता है कांस्टेंट स्पीड से, कांस्टेंट वेलोसिटी से ऊपर या नीचे जा रही है, कांस्टेंट वेलोसिटी से स्पीड डायरेक्शन दोनों यूनिफॉर्म है। अब इनमें से कौन सी बात सही है यार? अगर यूनिफॉर्म मोशन है, अगर यूनिफॉर्म मोशन है तो एक्सेलरेशन जीरो। एक्सेलरेशन अगर जीरो है तो चाहे बॉडी रेस्ट पे हो, चाहे बॉडी रेस्ट पे हो, चाहे यूनिफॉर्म मोशन में चल रही हो, टाइम तो बराबर ही लगेंगे।
अरे टाइम तो बराबर ही लगेंगे मेरे लाल। कंफ्यूज करने वाला सवाल दे दिया तुमको, आंसर आ जाएगा इसका फोर। ठीक है, अब ये ये सवाल मुझे पर्सनली बहुत पसंद है। मैं इतनी देर से जो पलटी पलटी वाली बात बोल रहा हूँ ना, बिल्कुल ये वही सवाल है, पलटी वाला सवाल है। ठीक है, इट्स अ नाइस क्वेश्चन। सवाल सभी लोग एक बार पढ़ लो, क्या कहता है सवाल। Toy car with charge Q moves on a frictionless horizontal plane under the influence of uniform electric field. पहले पढ़ते हैं, फिर मैं सवाल समझाता हूं, फिर मैं बना के दिखाता हूं, फिर सॉल्व करता हूं आराम से, मजे में एकदम। ड्यू टू द फोर्स, देखो क्या होता है कि किसी भी चार्ज को यदि आप फील्ड में रखते हो तो उसके ऊपर एक फोर्स लगता है जिसको हम लिखते हैं Q टाइम्स ऑफ E। अब अगर एक चार्ज पे, एक गाड़ी है उस पर चार्ज है, और अगर आपने इलेक्ट्रिक फील्ड लगाई तो उसके कारण भागेगी गाड़ी। अब मान लो कि ये चार्ज है, ये चार्ज है, और यहाँ पे फील्ड लगाई आप, इधर फील्ड लगाई है, तो गाड़ी भागेगी इधर। आप फील्ड की डायरेक्शन रिवर्स कर दो तो फोर्स कहाँ लगेगा? पीछे लगेगा। आपने फील्ड यहाँ लगाई, फोर्स आगे लग रहा है, इधर फील्ड कर दो, फोर्स पीछे लगेगा। फील्ड फोर्स, फील्ड फोर्स। लेकिन सवाल अच्छा क्यों है? क्योंकि एक बार अगर आपने बॉडी पे फील्ड लगा दी तो बॉडी आगे चलना शुरू करेगी, चलेगी चलेगी करेगी, लेकिन जब वो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक आएगी कुछ वेलोसिटी गेन कर चुकी हो, उसके पास कुछ स्पीड आ चुकी होगी। अब अगर आप डायरेक्शन चेंज भी करते हो तो एकदम से नहीं पलटेगी वो। ये तो वही बात हो गई कि एक बॉडी को मैंने थोड़ा सा स्पीड दी और छोड़ दिया तो थोड़ा ऊपर गई ना वो, अरे थोड़ा ऊपर गई फिर नीचे आई ना। अभी मैं ऊपर लेके जा रहा हूँ, फोर्स लग रहा है ऊपर, एक बार मैं इसको छोड़ता हूँ तो फोर्स लगता है नीचे, एमजी, मैंने इसको छोड़ दिया तो कौन खींच रहा है नीचे? एमजी इसको नीचे खींच रहा है। लेकिन क्या बॉडी एकदम से नीचे आ गई? क्या बॉडी एकदम से नीचे आ गई? नहीं आई ना। क्यों? क्योंकि बॉडी जब ऊपर जा रही थी, जिस समय पे आपने फोर्स लगाना हटा भी दिया, उसने कुछ वेलोसिटी गेन कर ली, वो अपने हाईएस्ट पॉइंट तक जाएगी और फिर पलटेगी। वही फंडा यहां पे सोचो, वही फंडा यहां पे सोचो। टॉय कार के पास चार्ज है, आपने उस पर एक फील्ड लगा दी, फील्ड के कारण चलना स्टार्ट करेगी, फोर्स लगा उस पर, वेलोसिटी इंक्रीज हुई, <clears throat> जीरो से लेके छह मीटर पर सेकंड तक की वेलोसिटी बढ़ी एक सेकंड में। At that instant the direction of field is reverse. एक सेकंड बॉडी चली और आपने फिर उसकी फील्ड रिवर्स कर दी। एक सेकंड बॉडी चली, सिर्फ एक सेकंड चली बॉडी को, एक सेकंड बॉडी चली, ठीक है, फिर आपने उसकी फील्ड कर दी रिवर्स। अब बात सुनना, बॉडी जो टॉय कार है उस पर लगा आगे की डायरेक्शन में एक फोर्स, जिसकी वजह से एक सेकंड में वो यहाँ से उठ के यहाँ तक आ गई, ठीक है, एक पॉइंट से उठ के दूसरी पॉइंट तक आ गई। लेकिन उस एक सेकंड में उसके पास कुछ वेलोसिटी आ चुकी होगी। इनिशियल वेलोसिटी आपने बोली जीरो, इनिशियल वेलोसिटी आपने बोली जीरो, ठीक है। और ये क्या बोल रहा है, फाइनल वेलोसिटी इसके पास कितनी आ गई, फाइनल वेलोसिटी इसके पास आ गई सिक्स मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब आपने क्या किया, इस पॉइंट पे ये t इक्वल टू जीरो है, ये t इक्वल टू वन है, ठीक है। इस पॉइंट पे आपने फोर्स की डायरेक्शन पलट दी, इस पॉइंट पे आपने फोर्स की डायरेक्शन पलट दी। तो एक सेकेंड के बाद at that instant the direction of field is reverse, the car continues to moves for two more seconds. अब कार दो सेकेंड तक और चलती तो है, लेकिन अब क्या होगा ना कि बॉडी के पास वेलोसिटी आगे की डायरेक्शन में है, लेकिन बॉडी पे जो फोर्स लग रहा है मेरे भाई, बॉडी पे जो फोर्स लग रहा है अब वो पीछे लग रहा है। तो बॉडी कब तक कंटिन्यू करेगी, जब तक उसकी वेलोसिटी जीरो नहीं हो जाती। और सीधी सी बात है, एक सेकेंड में किसी फोर्स ने वेलोसिटी जीरो से छह मीटर पर सेकेंड कराई है, तो अगले एक सेकेंड में वही फोर्स, उतना ही तो फोर्स लग रहा है, अरे उतना ही तो फोर्स लग रहा है, तो वो उतनी ही डिस्टेंस ट्रैवल करवाने में बॉडी की वेलोसिटी छह से लेके जीरो करवा देगा। अगले एक सेकेंड में बॉडी की वेलोसिटी अगले एक सेकेंड में, मतलब t इक्वल्स टू टू पे बॉडी की वेलोसिटी वापस से जीरो हो गई, और फोर्स तो अभी भी लग रहा है, क्योंकि फोर्स उसने क्लियरली कह दिया कि दो सेकेंड तक और लगेगा, एक सेकेंड के बाद दो सेकेंड और लगेगा, तो अगले एक सेकेंड में बॉडी अपनी डायरेक्शन पलटेगी, जब वेलोसिटी जीरो तब बॉडी अपनी डायरेक्शन पलटेगी। ये है केस पलटी का। इतनी देर से पूरे लेक्चर में जो मैं बोल रहा था ना, पूरे लेक्चर का सार है ये सवाल, पूरे लेक्चर का, पूरे डिस्कशन का सार है ये पलटी पलटी जो इतनी देर से मैं बोल रहा हूं आपको, ये है पलटी, समझे? ये बॉडी कब पलटेगी, अगले पेज पे लिख देता हूं, बॉडी कब पलटेगी, बॉडी कब पलटेगी, कंडीशन पलटी कब पलटेगी। पहली बात, पहली बात जब वेलोसिटी और एक्सेलरेशन अपोजिट हो डायरेक्शन में, एक्सेलरेशन कह लो फोर्स कह लो एक ही बात है, अपोजिट हो डायरेक्शन में, ठीक है। और कब पलटेगी, किस मोमेंट पे पलटेगी, वो तब पलटेगी, ठीक है। बॉडी टर्न्स, बॉडी टर्न्स at the instant, at the instant when velocity is zero, instant when velocity becomes zero, velocity zero हो जाए उस मोमेंट के बाद बॉडी पलटी मारेगी, उस मोमेंट के बाद बॉडी पलटी मारेगी। <clears throat> तो देखो t equal to zero second, t equal to one second, t equal to two second and this is equals to three second. ठीक है, बॉडी गई गई और आ गई। अब हमसे क्या पूछा है, ये ये पूरी सिचुएशन रही है, ये देख लो, ये पूरी सिचुएशन रही है। जितनी डिस्टेंस बॉडी जीरो से एक सेकंड में ट्रैवल करेगी उतनी ही डिस्टेंस, डिस्टेंस बोल रहा हूं मैं, डिस्प्लेसमेंट नहीं बोल रहा हूं, उतनी ही डिस्टेंस एक से दो में ट्रैवल करेगी, उतनी ही डिस्टेंस दो से तीन में ट्रैवल करेगी। ठीक है, तो ये है इनिशियल पॉइंट, ये है फाइनल पॉइंट। आओ अब समझते हैं सवाल, अब करते हैं सवाल। अभी तक हमने सब समझा है, पूरा विजुअलाइज किया है। ये बोल रहा है average velocity and average speed of the car. खेल खत्म है यार, अब तो, अब तो खेल खत्म है। एवरेज स्पीड, ठीक है, हम बात कर रहे हैं एवरेज स्पीड की। पहले क्या पूछा इसने, अच्छा पहले एवरेज वेलोसिटी पूछी है, एवरेज वेलोसिटी निकाल लेते हैं। Average velocity total displacement divided by total time. ठीक है, total displacement x, total time three seconds. Average speed, average speed total distance divided by total time, total distance divided by total time. अब सवाल है कि सर एक्स कैसे निकालें? अरे पूरी इंफॉर्मेशन दे के रखी है तुमको एक्स निकालने के लिए। इनिशियल वेलोसिटी दी है, फाइनल वेलोसिटी दी है, एक्सेलरेशन भी दे के रखा हुआ है, फील्ड की वैल्यू दी है, चलो वो भी नहीं दिया, टाइम दे के रखा ना यहाँ पे, equal to one second. Acceleration कितना आ गया? एक्सेलरेशन आ गया, इन दोनों की बात कर रहा हूं मैं, v माइनस यू यानी सिक्स डिवाइडेड बाई टी यानी वन। एक्स की वैल्यू आ गई सिक्स, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, जीरो से छः मीटर पर सेकंड एक सेकंड के ड्यूरेशन में। ठीक है, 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 बिल्कुल ठीक है। ठीक, तो एक्सेलरेशन आ गया सिक्स, बिल्कुल सही है, सिक्स आ गया। अब हमको एक्स निकालना है, तो v square equals to u square plus two a. V square कितना, वी स्क्वायर कितना, छः का स्क्वायर छत्तीस, ठीक है, एक्सेलरेशन छः, दो इंटू छः बारह, और एस कितना, एक्स के बराबर, एक्स कितना आ गया, तीन आ गया, एक्स कितना आ गया, तीन आ गया। तो एवरेज वेलोसिटी का आंसर आ गया तीन बटा तीन जो कि होता है वन, और एवरेज स्पीड का आंसर आ गया एक्स जो कि तीन है ना, एक्स की वैल्यू थ्री, तो वन कॉमा थ्री है आपका सही जवाब, one comma three is the correct answer. बढ़िया सवाल था ना, मजेदार सवाल था। कब पूछा गया ये, दो हज़ार अट्ठारह में पूछा गया। पूरा सवाल आपके सामने डिकोड किया, एक्स हमने निकाला, initial velocity, final velocity, acceleration दे के रखा हुआ है, टाइम दे के रखा हुआ है, कैलकुलेट कर लिया। ठीक है? चलो तो मेरे चैंपियंस, मेरे वॉरियर्स, मेरे फ्यूचर डॉक्टर्स, बढ़िया मज़े से पढ़ते रहो, बेहतरीन तरीके से जीवन का आनंद लो, पढ़ाई का आनंद लो, क्योंकि जिसमें आनंद आता है उसको हम लोग देर तक कर सकते हैं। ठीक है, तो टारगेट के साथ ऑनेस्ट रहना है। टारगेट हमने सेट किया है, टारगेट हमने सेट किया है, पूरा करेंगे उसको, ठीक है, चाहे जो हो जाए। एक सौ सत्तर का टारगेट सेट किया है, एक सौ सत्तर का ही टारगेट रहेगा और लगे रहेंगे। मेरी गारंटी है कि ये जो पूरा डिस्कशन आपका रहा तो अच्छे से करो, इस चैप्टर में से किसी भी तरह का सवाल आएगा तुमसे बनेगा। इसके बाद अगले चैप्टर में मैं पहले थोड़ा वेक्टर्स का बेसिक सिखाऊंगा, थोड़े ग्राफ सिखाऊंगा और उसके साथ में करेंगे मोशन इन, फिर उसके बाद N L M and so on. ठीक है, बस ऑनेस्टली काम करते चलो, रिजल्ट अच्छा ही होगा, trust me on this note. So I wish you all the best. मिलते हैं जल्दी अगले सेशन में, तब तक के लिए सभी लोग अपना ध्यान रखिए। Okay, tata, bye, take care, thank you.